जय हिंद दोस्तों, मैं आपका अपना दोस्त प्रमोद यादव आप सभी का स्वागत करता हूं defence wallah के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे। जैसे कि हम बात कर रहे थे मैथमेटिक्स की, तो मैथमेटिक्स में हमने कई सारे टॉपिक्स कवर किए हैं। आज जिस टॉपिक की मैं बात करूंगा वो है क्या, वो है हमारे पास speed time and distance. आज हम speed time and distance पढ़ने वाले हैं। Speed time and distance बहुत ही शानदार टॉपिक है। अगर मैं आपसे बात करूं, आपकी डेली लाइफ में Speed time distance का बहुत यूज है। आप करते हो, मम्मी पापा भी करते हैं, आपके भाई बहन भी करते हैं, आपके आजू बाजू जितने लोग हैं ना सब इसका यूज करते हैं किसी ना किसी तरीके से। तो आज हम मैथमेटिक्स में यही सीखेंगे कि Speed time और distance का कॉन्सेप्ट क्या है, पढ़ना क्या है, कैसे कैसे क्वेश्चन बनते हैं, ये देखेंगे। तो ध्यान देना, चलिए शुरू करेंगे आज की वार्ता और देखेंगे टॉपिक्स टू बी कवर्ड। आज हम इस टॉपिक में क्या-क्या देखने वाले हैं। तो सबसे पहली बात तो basic understanding of the concept. देखो यहां पे Speed time distance के कई सारे कॉन्सेप्ट देखने को मिल जाएंगे, वो सारे डिस्कस करेंगे। उसके बाद कुछ उससे क्वेश्चंस हैं जो हमारे बेसिक, बेसिक क्वेश्चंस हैं जो कि टॉपिक से रिलेटेड है, उन्हें डिस्कस करेंगे। Because क्या है, ऐसा कोई सीन नहीं है कि इसी टाइप का आना उसी टाइप का आना है, ऐसा कोई सीन नहीं है, सब टाइप के करने वाले हैं हम, ठीक है ना, क्लियर है बात। तो आज की हम बात को शुरू करेंगे और सबसे पहली चीज तो मैं आपसे यही पूछूंगा, क्या आपने कभी Speed time distance पढ़ा है? अगर नहीं पढ़ा है तो आज आप पढ़ लीजिए, एकदम शानदार तरीके से पढ़ने वाले हैं हम। तो देखो भाई ध्यान देना, सबसे पहली चीज तो जब हम छोटे थे या फिर हम बचपन से यही सुनते आए हैं, क्या Speed बराबर होता है distance अपॉन time, चाल बराबर दूरी बटे समय ही हम सुनते आए हैं। अब देखो ये कैसे होता है, ध्यान देना, what is speed, what is time, what is distance, ये सारी चीजें अपन देखने वाले हैं। भाई आप जानते हैं क्या है, Speed is equal to मेरे पास क्या होता है, distance upon distance upon time, यही तो होता है। I hope आपको इतनी बात पता होगी। भाई क्या होता है कि Speed is equal to क्या होता है, distance upon time. If I said कि time जो है वो वन यूनिट है, क्या है, वन यूनिट है, तो मुझे एक चीज बताओ क्या होगा, Speed जो हो जाएगी वो बराबर हो जाएगी किसके, distance के। किसके बराबर हो जाएगी, distance के। कहने का क्या मतलब हो गया, यूनिट समय में कवर की गई distance मेरे पास क्या है, Speed है। इतनी बात समझ में आई कि नहीं? यूनिट time में कवर की distance, कवर की गई distance ही हमारे पास क्या है, Speed है। इतनी बात सबको समझ में आई कि नहीं आई? क्या बोला गया, इकाई समय में चली गई दूरी ही हमारे पास क्या कहलाती है, चाल कहलाती है। इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है। इतनी बात सबको क्लियर है कि नहीं क्लियर है, मुझे ये बताओ। आपने ये देखा है कि नहीं देखा? भाई क्या speed is equal to distance upon time है। मैंने time को वन यूनिट बोल दिया, जब मैंने time को वन यूनिट बोल दिया तो क्या हुआ, Speed बराबर हो गई distance के। That means unit समय में चली गई दूरी ही चाल है। इतनी बात क्लियर? चलो यहां तक तो बात क्लियर हो गई होगी। अच्छा आपने ये देखा ना, Speed बराबर होता है distance अपॉन time. क्या होता है, Speed बराबर, Speed को मैं एस बोल देता हूं, Speed बराबर क्या होता है, distance अपॉन time.
या फिर हम बोल सकते हैं distance is equal to speed into time, ये भी बोल सकते हैं कि नहीं बोल सकते हैं? I hope आपको ये बात समझ में आ रही होगी कि हम क्या बोल सकते हैं, distance को हम बोल सकते हैं Speed इनटू time, बिल्कुल बोला जा सकता है, ठीक है। या फिर आप time को क्या बोल सकते हैं, time होता है मेरे पास क्या, distance अपॉन Speed, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है। I hope इतनी बात समझ में आ रही होगी। अच्छा मुझे एक चीज बताओ, यहां पे आप मैं देखूं तो these are the derivatives, मतलब इसी फॉर्मूले से ये दोनों बने हुए हैं। तो कहने का मतलब क्या, मुझे एक चीज बताओ, क्या तुम्हें मल्टीप्लाई करना ज्यादा अच्छा लगता है या फिर डिवाइड करना ज्यादा अच्छा लगता है? बताना मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना कि तुम्हें डिवाइड करना ज्यादा अच्छा लगता है या मल्टीप्लाई करना ज्यादा अच्छा लगता है। देखो मेरा जो पर्सनल प्रोस्पेक्टिव है, जो मैं सोचता हूं, जो मेरी सोच है, मेरे मुझे ना मल्टीप्लाई करना थोड़ा आसान लगता है। और अगर आप इस यूनिवर्स से हैं, ठीक है, आप इस पृथ्वी से हैं, इस गोला से हैं ना, तो आपको मल्टीप्लाई करना ही अच्छा लगेगा, ठीक है ना। बाकी अगर मार्स से हैं या जुपिटर है तो बात अलग है, लेकिन अपन अगर अर्थ से है ना तो अपन को ऐसे ही लगता है, ठीक है ना, क्या मल्टीप्लाई करना। तो हम देखो सिंपल ही चीज है, ये बिल्कुल सही फॉर्मूला है, कोई दिक्कत नहीं है। मैं इस फॉर्मूले को हमेशा बेस बना के चलने वाला हूं पूरे टॉपिक में। मैं ऐसा इसलिए करूंगा because मुझे मल्टीप्लाई करना आसान लगता है, ठीक है ना। चलिए यहां तक बात समझ में आ गई, ये तो हम बचपन से देखते आए हैं। अब हम देखेंगे क्या, what is the concept, क्या क्या किस तरह के कॉन्सेप्ट है वो देखते हैं। तो सबसे पहली चीज तो हम बात करेंगे, आप ये जानते हैं कि distance बराबर क्या होता है, Speed इनटू time, ठीक है ना। Speed बराबर क्या होता है, सॉरी distance बराबर क्या होता है, Speed इनटू time. अब देखो थोड़ी सी मेरी बात को ध्यान से सुनना, मैं क्या कह रहा हूं, आप डेली घर से निकलते हैं, क्या घर से निकलते ही, मतलब गाना मत गाइए आप, ये आप डेली क्या हुए, घर से निकले, डेली आप घर से निकलते हैं और आप कोचिंग, कहां कोचिंग, सपोज कोचिंग जाते हैं ना, कोचिंग पहुंच जाते हैं दस बजे। ध्यान देना मेरी बात को ध्यान से सुनना, मैंने क्या कहा, आप डेली घर से निकलते हैं, घर से निकलते ही कुछ दूर चलते ही हमारे पास क्या आता है, कोचिंग। हम डेली घर से निकलते हैं, घर से निकलते हैं हम आठ बजे और कोचिंग हम पहुंच जाते हैं दस बजे पहुंच जाते हैं, ठीक है ना। मेरी बात को ध्यान से सुनना, मैं क्या कह रहा हूं, डेली घर से निकले हैं आप आठ बजे, डेली कोचिंग पहुंच जाते हैं दस बजे। एक दिन करना क्या है, आपको कोचिंग के थोड़ा सा आगे जाना है। देखो कोचिंग की स्पेलिंग गलत हो सकती है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना। मैंने क्या कहा, आप डेली घर से निकल रहे हैं आठ बजे, डेली पहुंच रहे हैं दस बजे। एक दिन क्या करना है, घर से आप आठ ही बजे निकल रहे हैं, लेकिन आपको कोचिंग से थोड़ा आगे जाना है। कहां पे जाना है, सपोज यहाँ पे क्या है भाई, आ, कोई शॉप है, किसी भी चीज की शॉप हो सकती है, या फिर कोई मेला लगा है, फेयर लगा हुआ है, मेला लगा हुआ है यहाँ पे, ठीक है ना। तो आप कोचिंग नहीं जा रहे हैं, आप डेली घर से निकल रहे हैं आठ बजे, आप दस बजे कोचिंग पहुंच जाते हैं, लेकिन आपको मेला जाना है, ठीक है। और मेला जाना है, सिंपल सी चीज़ है, आपको थोड़ा सा आगे जाना है और आपको मेला कितने बजे ही पहुंचना है, दस बजे ही पहुंचना है। मेरी बात को ध्यान से सुनना, क्या कि डेली आप आठ बजे चल रहे थे, क्या कर रहे थे आप, डेली आठ बजे चल रहे थे, डेली कोचिंग पहुंच रहे थे दस बजे, लेकिन एक दिन क्या कर रहे हो आप, आठ ही बजे निकल रहे हो और आपको क्या करना है, आपको दस ही बजे क्या करना है, को, कोचिंग से थोड़ा सा आगे जाना है, यानी मेले पे जाना है दस बजे। तो करोगे क्या? देखो भाई सिंपल ही चीज है, अगर मैं आपसे बात करूं तो दूरी बढ़ गई ना, पहले कोचिंग तक जा रहे थे, अभी हमने distance को बढ़ा दिया, लेकिन हमने time में कोई चेंज नहीं किया, यही बात हुई ना। तो पहली कंडीशन यही हुई क्या, जब time मेरे पास क्या हो, कांस्टेंट हो, क्या हो, time कांस्टेंट हो, क्या हो, time कांस्टेंट होगा, तो हमने क्या किया, distance को बढ़ाया ना। अब distance को जब बढ़ाया, हमें समय पे पहुंचना होगा, तो हम Speed को भी बढ़ाएंगे। ये बात समझ में आएगी नहीं? तो कहने का क्या मतलब हुआ, जैसे जैसे हम distance को बढ़ाएंगे वैसे वैसे हमें किसको भी बढ़ाना पड़ेगा, Speed को भी बढ़ाना पड़ेगा। मतलब जो है distance जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शन हो रही है किसके, Speed के। इतनी बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही? इतनी बात क्लियर है भाई? जैसे जैसे हम distance बढ़ा रहे हैं वैसे वैसे हमको क्या करना पड़ रहा है, Speed को भी बढ़ाना पड़ रहा है। कब? जब time कांस्टेंट है। याद रखिएगा जब कभी भी time कांस्टेंट होगा, जैसे जैसे हम क्या करेंगे, distance को बढ़ाएंगे, वैसे वैसे हमको क्या करना होगा, Speed को बढ़ाना होगा। इसका मतलब क्या है, अगर मेरे पास distance ratio three ratio five है, that means speed ratio भी मेरे पास क्या होगा, थ्री रेशियो फाइव होगा। इतनी बात सबको समझ में आई कि नहीं आई? I hope आपको इतनी बात समझ में आई होगी। क्या बताया मैंने, सिंपल सी चीज है, जब कभी भी क्या होता है, time कांस्टेंट होता है, जैसे जैसे हम क्या करते हैं, Speed को बढ़ाते हैं या फिर distance को बढ़ाते हैं, तो distance को बढ़ाएंगे तो Speed में, Speed भी उसी तरह से बढ़ेगी, और अगर मैं बात करूं क्या, Speed को बढ़ाएंगे तो distance भी उसी के हिसाब से बढ़ेगी। मतलब क्या, जिस रेशियो में distance होगा उसी रेशियो में मेरे पास क्या होगी, Speed होगी। यहां तक बात क्लियर है? पहली कंडीशन क्लियर हो गई होगी। अब मेरी बात को ध्यान से सुनना, अगली कंडीशन की बात कर लेंगे, ठीक है ना। हमने देखा था distance बराबर क्या था, Speed इनटू time ही था। अभी क्या करना है, अभी आपको क्या करना है, Speed कांस्टेंट करनी है। क्या, Speed कांस्टेंट की बात करेंगे अब हम, ध्यान देना। फिर वही एग्जांपल लेंगे। ये है मेरा घर, हम डेली घर से निकल रहे हैं, ठीक है, आठ बजे कोचिंग पहुंच जा रहे हैं, ठीक है ना, कोचिंग पहुंच जा रहे हैं भाई कितने बजे, दस बजे। एक दिन फिर मुझको फेयर पे जाना है, बट मुझे क्या करना है, अपनी Speed में कोई चेंज नहीं करना है। पहले जिस Speed से जा रहे थे उसी Speed से हमें distance को कवर करना है। तो भाई क्या बात हुई भाई, बताओ जरा। भाई सिंपल सी चीज़ है, हम Speed में कोई चेंज नहीं करेंगे तो सिंपल सी चीज़ है, जैसे जैसे मैंने distance बढ़ानी है वैसे मेरे से मेरा time भी बढ़ना है कि नहीं बढ़ना है, मुझे ये बताओ।
भाई Speed हमने ले ली है क्या, कांस्टेंट। अगर Speed को हम कांस्टेंट ले लेंगे तो होगा क्या हमारे साथ, जैसे जैसे हम क्या करेंगे, distance को बढ़ाएंगे, वैसे वैसे मेरा time पीरियड बढ़ जाएगा, because Speed हमारी कैसी है, कांस्टेंट। मतलब क्या, Speed जब कांस्टेंट होगी तो distance जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शन होगी किसके, time के। इतनी बात समझ में आई कि नहीं आई मेरे को ये बताओ, क्या ये बात समझ में आई? क्या जैसे जैसे हम क्या करेंगे, distance को बढ़ाएंगे, क्या करेंगे, distance को बढ़ाएंगे, वैसे वैसे मेरा time पीरियड बढ़ता जाएगा। क्या हुआ और ऐसा कब हुआ, जब Speed कांस्टेंट है। इतनी बात समझ में आई? मतलब क्या, distance is directly proportion to time. उसका मतलब क्या है, अगर distance रेशियो मेरे पास फाइव रेशियो सेवन है तो मेरे पास Speed रेशियो भी कितना होगा, सॉरी time रेशियो भी कितना होगा, देखो time रेशियो भी मेरे पास कितना होगा, फाइव रेशियो सेवन। कंडीशन क्या है, जब Speed कांस्टेंट है। याद रखिएगा जब कभी भी Speed कांस्टेंट होगी तो जैसे जैसे हम distance को बढ़ाएंगे वैसे वैसे मेरा time पीरियड बढ़ेगा, और जैसे जैसे जो रेशियो हमारे पास distance का होगा वही रेशियो मेरे पास time पीरियड का होगा। इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है, इतनी बात क्लियर हो गई। मतलब पहले अभी हमने देखा है क्या, time कांस्टेंट देख लिया हमने, हमने Speed कांस्टेंट देख लिया, अब बचा है कौन, distance कांस्टेंट। अब इसको कैसे देखेंगे वो देख लेते हैं बच्चे, ध्यान देना, ध्यान देना। आप जानते हैं distance बराबर होता है क्या, Speed. Distance बराबर मेरे पास क्या होता है भाई, distance बराबर होता है मेरे पास Speed इनटू time. इतनी बात तो सबको पता है, अभी मैंने बताया हुआ है। Distance बराबर क्या होता है, speed into time. If I said distance is constant, what I said, distance मेरे पास क्या है, कांस्टेंट है। क्या है, distance कांस्टेंट है। कैसे है, ध्यान देना, मेरी बात को ध्यान से सुनिएगा। What I I am going to try to say, ठीक है, मेरी इंग्लिश थोड़ी सी कमजोर है ना, ठीक है ना, तो don't mind, ठीक है, यहां तक बात क्लियर है। मैंने कहा, क्या कहा, distance हमारी कांस्टेंट है। मैं क्या कह रहा हूं, आप डेली घर से निकलते हैं, कहां से निकलते हैं, मेरी ड्राइंग भी अच्छी नहीं है, डेली आप घर से निकलते हैं आठ बजे और कोचिंग पहुंच जाते हैं कितने बजे, दस बजे, ठीक है ना, कोचिंग पहुंच जाते हैं आप दस बजे। एक दिन क्या करना है, आप आठ ही बजे निकल रहे हो, लेकिन कोचिंग पहुंचना है आपको नौ पचास पे। क्या कह रहा हूं मैं, डेली आप घर से आठ बजे निकलते हो, ठीक है, डेली आप आठ बजे निकलते हो, डेली कोचिंग पहुंच जाते हो दस बजे, लेकिन एक दिन आप आठ ही बजे निकल रहे हो, आपको कोचिंग ही जाना है, लेकिन कितने बजे पहुंचना है, नौ बज के पचास मिनट पे। क्या करोगे मुझे ये बताओ, what are you going to do, आप क्या करने वाले हो? तो भाई सिंपल चीज है, हम क्या कर रहे हैं, हमने distance में कोई चेंज नहीं किया, हमने हमने क्या करना है, जल्दी पहुंचना है। भाई देखो हम आठ बजे पहुंचा चलते हैं, दस बजे पहुंच जाते हैं, लेकिन एक दिन हो क्या रहा है कि हम घर से निकल रहे हैं उतने ही बजे, लेकिन हमें जल्दी पहुंचना है, और जल्दी पहुंचना होगा तो आप क्या करोगे, व्हीकल की Speed को बढ़ाओगे। तो कहने का मतलब क्या है, जैसे जैसे देखो भाई सिंपल चीज है, distance तो मेरे पास घर से कोचिंग की ही है ना, मतलब distance तो कांस्टेंट है, distance कांस्टेंट है, तो जैसे जैसे मैं क्या कर रहा हूं, Speed को बढ़ा रहा हूं, time पीरियड कम होता जा रहा है कि नहीं हो रहा? मुझे भाई मैंने Speed बढ़ाई, मेरा time पीरियड कम हुआ कि नहीं हुआ, मेरे को पहले ये बताओ तुम, हो रहा है कि नहीं हो रहा? हो रहा है ना। तो भाई कहने की क्या बात हो गई, जैसे जैसे हम क्या करते हैं, जैसे जैसे हम क्या करते हैं, Speed को बढ़ाते हैं, वैसे वैसे मेरा time पीरियड क्या होता जाता है, कम हो जाता है। कब की कंडीशन है? जब distance कांस्टेंट है, मतलब Speed जो होगी वो इनवर्सली प्रोपोर्शन होगी किसके, time के। इतनी बात समझ में आई कि नहीं आई? Speed is inversely proportion to time when distance is constant. इतनी बात क्लियर है? इतनी बात क्लियर? मतलब क्या, अगर Speed रेशियो फोर रेशियो फाइव है तो time रेशियो इसका रिवर्स हो जाएगा, यानी फाइव रेशियो फोर। इतनी बात सबको समझ में आई कि नहीं आई, मेरे को ये बताओ, क्या तुम्हें इतनी बात समझ में आई? What I am going to say, मैं आपसे क्या कह रहा हूं कि मैंने आपको तीन कंडीशन बताई यहां पर, ठीक है ना। पहली time कांस्टेंट, फिर Speed कांस्टेंट, फिर distance कांस्टेंट, ठीक है ना। इनसे क्वेश्चन आते हैं। अब देखो इसको कैसे बोलेंगे, आप घर से कोचिंग जा रहे हो, कोचिंग से वापस घर आ रहे हो, या कांस्टेंट क्या है, दूरी कांस्टेंट है, घर से कोचिंग की, कोचिंग से घर की, ठीक है ना। इतनी बात समझ में आई? I hope आपको इतनी बात समझ में आई होगी। थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं भाई, ध्यान देना। यूनिट की बात कर लेते हैं, यूनिट की, ठीक है ना। आप जानते हो Speed बराबर होता है मेरे पास क्या, distance अपॉन time. तो Speed distance की यूनिट क्या होती है मेरे पास, होती है metre, kilometre, centimetre and so on. Time की मेरे पास क्या होती है, मेरे पास होती है सेकेंड, मिनट, आवर, ठीक है ना। ये जर्नल होती है, हम जर्नल लेते हैं। मतलब अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे आपके पास Speed की जो यूनिट आएगी वो क्या निकल के आएगी, metre per second comma metre per minute, या फिर आप बोल सकते हैं किलोमीटर पर आवर। ये जर्नल यूनिट्स हैं जो आपके एग्जामिनेशन में पूछी जाती हैं, ठीक है ना। These are the major units, ठीक है ना। इन्हीं का कन्वर्जन आता है ज़्यादा से ज़्यादा, ठीक है ना। तो सबसे पहली चीज़ तो अब यहाँ पे थोड़ा सा कन्वर्जन सीखेंगे। अगर मैं बात करूँ, मेरे पास क्या लिखा है, वन किलोमीटर पर आवर। तो सबसे पहले हम इसकी देखेंगे तो एक किलोमीटर में मेरे पास कितने मीटर होते हैं, एक हज़ार मीटर, ठीक है। और अगर मैं बात करूँ एक घंटे में कितने मिनट होते हैं, साठ मिनट। अब जब इसको मैं सॉल्व करूंगा, जीरो से जीरो घटा, ये कितना हो गया, पचास बटे तीन मीटर पर मिनट। इतनी बात समझ में आई कि नहीं आई? कहने का मतलब क्या है, किलोमीटर पर आवर में दिया हुआ है, मीटर पर मिनट में बदलना है। What I am going to try कि अगर मेरे पास किलोमीटर पर आवर में है और तुम्हें मीटर पर मिनट में बदलना है, क्या कह रहा हूं मैं, मीटर पर मिनट में बदलना है, तो आपको क्या करना है, सिंपली फिफ्टी बाई थ्री से मल्टीप्लाई करना है। या फिर मीटर पर मिनट में दिया हुआ है, किसमें दिया हुआ है, मीटर पर मिनट में दिया है और किलोमीटर पर आवर में बदलना है, तो क्या करना होगा, थ्री बाई फिफ्टी से हमें क्या करना होगा, मल्टीप्लाई करना होगा। इतनी बात समझ में आई?
ये तो एक रहा, ठीक है ना। इतनी बात क्लियर है, आई होप आपको इतनी बात क्लियर है। आप देखो ये तो एक कन्वर्जन है, ये बहुत इंपॉर्टेंट कन्वर्जन है, ये आपको आना चाहिए। दूसरा कन्वर्जन क्या है मेरे पास, ध्यान देना, मेरे पास क्या दे रखा है, मेरे पास लिखा है वन किलोमीटर पर आवर। तो एक किलोमीटर में क्या होता है, एक हज़ार मीटर होते हैं, ठीक है ना, और एक घंटे में कितने सेकंड होते हैं, साठ इंटू साठ सेकंड, ठीक है। तो इसको जब सॉल्व करा तो मेरे पास क्या हो गया, डबल जीरो से डबल जीरो कट गया, तो ये मेरे पास क्या हो गया, दो से करोगे पाँच, दो से करोगे कितना आ गया तीन, कितना आ गया five by eighteen metre per second. इतनी बात समझ में आई। कहने का मतलब क्या है, किलोमीटर पर आवर में दे रखा है, मीटर पर सेकंड में बदलना है, तो करना कुछ नहीं है, आपको फाइव बाई एटीन का मल्टीप्लाई कर देना है। इतनी बात समझ में आई। या फिर अगर मैं बात करूं, इसको अगर आप लिखना चाहो तो आप इस तरह से भी लिख पाओगे कि अगर मेरे पास मीटर पर सेकंड में दिया हुआ है, किसमें दिया हुआ है, मीटर पर सेकंड में दिया हुआ है, किलोमीटर पर आवर में बदलना है तो आप क्या करोगे, अट्ठारह बटे पाँच किलोमीटर पर आवर, इससे आप क्या करोगे, मल्टीप्लाई कर दोगे, ठीक है ना। इतनी बात समझ में आई कि नहीं? देखो ये मेरे पास क्या है, और ये है मेरा कन्वर्जन, और ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए। अगर आपको ये पता है तो आप बहुत सारी चीज़ों को कर पा रहे हो। यहाँ तक बात क्लियर हुई, आई होप आपको इतनी बात क्लियर हो गई होगी, ठीक है ना। तो दिस इज अ कन्वर्जन क्या कि किलोमीटर पर आवर में है, मीटर पर मिनट में बदलना है तो पचास बटे तीन का मल्टीप्लाई करेंगे। मीटर पर मिनट में दिया हुआ है, किलोमीटर पर आवर में बदलना है तो क्या करेंगे, थ्री बाई फिफ्टी का मल्टीप्लाई करेंगे। इसी तरह अगर मैं यहाँ पे बात करूं, किलोमीटर पर आवर में दिया हुआ है, मीटर पर सेकंड में बदलना है तो पचास पाँच बटे अट्ठारह का मल्टीप्लाई, और मीटर पर सेकंड में है, किलोमीटर पर आवर में है तो किसमें क्या क्या करना होगा, अट्ठारह बटे पाँच से मल्टीप्लाई। इतनी बात क्लियर हुई, आई होप आपको इतनी बात क्लियर हुई होगी। चलो थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। अब हम बात करेंगे किसकी, एवरेज Speed की। किसकी, एवरेज Speed की। देखो एवरेज Speed बराबर मेरे पास होता क्या है, एवरेज Speed होता है मेरे पास क्या, ये होता है मेरे पास total distance upon total time. क्या कह रहा हूं मैं भाई, याद रखना एवरेज Speed जो होती है वो मेरे पास क्या होता है, total distance upon total time. ऐसा नहीं करोगे सारी Speed को जोड़ के जितनी नंबर ऑफ Speed से उससे डिवाइड कर दोगे, तो ऐसा बिल्कुल नहीं करना है। ऐसा करेंगे आपका आंसर एकदम गलत आएगा, ठीक है। एवरेज Speed होती है मेरे पास क्या, total distance upon total time. इतनी चीज याद रखिएगा, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ये एक बात रही। अगर मैं आपसे यहां पे और क्या कहूं, इतनी बात क्लियर हुई एवरेज Speed क्या होती है। सपोज मैं कहता हूं मेरे पास दो डिस्टेंसेस हैं, ये है ए बी और सी। मतलब मैं कहूँ ए बी बराबर है किसके, बी सी के। क्या दे रखा है, ए बी बराबर है बी सी के। ध्यान देना, यहां से एक व्यक्ति चलता है, ठीक है ना, क्या करता है, यहां से एक व्यक्ति चलता है किससे, एक्स किलोमीटर पर आवर की Speed से, ठीक है। बी पर पहुंचा, बी पर उसने Speed को चेंज कर दिया और बी की Speed हो गई कितनी, यहां पर चेंज हो गई Speed कितनी हो गई, वाई किलोमीटर पर आवर। तो इस पूरी जर्नी में इसकी एवरेज Speed क्या होगी, तो इसकी एवरेज Speed होगी मेरे पास क्या, twice of X Y upon X plus Y. ये याद रखना, ये कब है, जब हमारे पास दो डिस्टेंसेस बराबर दे रखी हैं, तब हमारे पास एवरेज Speed हम डायरेक्ट निकाल सकते हैं। क्या कर सकते हैं, twice of product of speeds upon sum of speeds. Clear है, इतनी बात समझ में आई। अगर मैं आपसे कहूँ मेरे पास तीन डिस्टेंसेस दे रखी हैं, तो हम क्या करेंगे, मेरे पास तीन डिस्टेंसेस हैं यहाँ पे, ध्यान देना, ए बी सी और डी। मैंने क्या कहा, ए बी बराबर है किसके, बी सी के, और बी सी बराबर है किसके, सी डी के। क्या बोला मैंने, ए बी बराबर है बी सी के, बी सी बराबर है किसके, सी डी के। एक व्यक्ति है जो कहां से चलता है, ए से चलता है, किस Speed से, एक्स से। बी पे पहुंचा तो वाई हो गई, सी पे पहुंचा तो जेड हो गई। तो इस पूरी जर्नी में जो इसकी एवरेज Speed होगी वो होगी मेरे पास क्या, वो होगी thrice of X Y Z upon में X Y plus Y Z plus Z X, ठीक है ना। अब देखो तुम्हें ऐसा लग रहा होगा कि सर ये इतना फॉर्मूला मैं कैसे याद करूंगा, है ना, तो कोई दिक्कत नहीं है, दो के लिए आप याद कर लो, तीन के लिए आपको याद नहीं हो रहा है तो कोई दिक्कत नहीं है। चार के लिए क्या करेंगे, पांच के लिए क्या करेंगे, ये भी हम देख लेते हैं, ठीक है ना, ध्यान देना। तो चलो एक एग्जाम्पल से सीखेंगे बच्चे, ध्यान देना। मैंने क्या कहा, मेरे पास दो डिस्टेंसेस हैं, ठीक है ना, ऐसे बोल सकते हैं ए बी बराबर बी सी दे रखा है, ठीक है, और distance दोनों की distance बराबर है, ठीक है ना, बराबर है, ठीक है ना, बोल दिया मेरे पास कितना है, ट्वेल्व सेंटीमीटर है, ठीक है ना, ध्यान देना ऐसे कुछ है, ये ए है, ये बी है और ये मेरे पास क्या है, सी। ध्यान देना यहां से यहां जा रहा है, यहां से यहां जा रहा है किससे, पंद्रह किलोमीटर पर आवर की Speed से जा रहा है, और यहां से यहां जा रहा है किससे, बीस किलोमीटर पर आवर की Speed से जा रहा है। तो इस पूरी जर्नी में इस व्यक्ति की, मैंने कहा कोई व्यक्ति है ये, <laughs> ठीक है ना, इसकी एवरेज Speed क्या है उस पूरी जर्नी में। तो इस पूरी जर्नी में एवरेज Speed मैंने क्या बोला, distance बराबर है। जब भी distance बराबर होता है तो आप क्या लगा सकते हो एवरेज Speed का फॉर्मूला, क्या, twice of X Y upon X plus Y, यही तो बताया था मैंने। तो ये हो गया मेरे पास ट्वाइस एक्स, मेरे पास हो गया पंद्रह, मेरे पास हो गया ये बीस, अपॉन में क्या है मेरे पास पंद्रह और बीस मेरे पास कितना हो गया, पैंतीस, ठीक है। इतनी बात समझ में आई कि नहीं? पंद्रह और बीस मेरे पास कितना हो गया, पैंतीस हो गया, ठीक है। पाँच से करोगे पाँच तीन पंद्रह, पाँच सत्ते पैंतीस, कितना आ गया मेरे पास, तीन दूनी छः, छः दूनी बारह, एक सौ बीस बटे सात, यही तो होगा ना। कितना आ गया, एक सौ बीस बटे सात किलोमीटर पर आवर। इतनी बात समझ में आई। ये तो हमने फॉर्मूले से कर लिया, और दो के लिए फॉर्मूला लगाना भी जायज़ है, लेकिन अगर इसको हम एक और दूसरे तरीके से कर सकते हैं, हमने आपको time एंड वर्क पढ़ाया था, तो अब हम time एंड वर्क में क्या करते थे, time एंड वर्क में मेरे पास क्या होता था, distance बराबर होता था, सॉरी time एंड वर्क में मेरे पास क्या होता था, एफिशिएंसी बराबर होता था वर्क अपॉन time, और यहाँ पे मेरे पास क्या होता है, Speed बराबर distance अपॉन time. इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है। वहां पे मेरे पास वर्क कांस्टेंट होता था, क्या होता था बच्चे ध्यान देना, वहां पे हमारे पास वर्क कांस्टेंट होता था तो डिनोमिनेटर का एलसीएम लेते थे और उसे टोटल कंसीडर कर लेते थे। इसी तरह यहाँ पे भी कर सकते हैं, ठीक है ना। या तो आप इसको लिख सकते हैं क्या, time is equal to distance upon speed, ठीक है ना। तो हम क्या करेंगे, Speed का एलसीएम लेंगे और उसे टोटल distance कंसीडर कर लेंगे, फिर हम time निकालेंगे, फिर हम एवरेज Speed का फॉर्मूला लगाएंगे और उसे करेंगे। कैसे करेंगे ध्यान देना। ये मेरे पास है पंद्रह, ठीक है, Speed दे रखी है, दूसरी Speed है मेरे पास बीस, मेरे को distance चाहिए तो मैं क्या करना है, इन दोनों का एलसीएम ले लेना है। तो पंद्रह और बीस का एलसीएम कितना हो गया मेरे पास, साठ हो गया। एफिशिएंसी, सॉरी एफिशिएंसी क्या, time चाहिए, क्या चाहिए, time. time बराबर होता है distance अपॉन सी, पंद्रह चौके साठ, बीस तीन साठ। तो भाई टोटल time मेरे पास कितना हो गया भाई, देखो चार तीन सात, कितना हो गया, चार तीन सात। मेरे को चाहिए एवरेज Speed. एवरेज Speed क्या होता है मेरे पास, total distance upon total time. तो टोटल distance क्या होगा भाई, ये भी साठ चल रहा है और ये भी कितना है साठ distance, तो साठ साठ कितना हो गया, टू इंटू सिक्सटी, और टोटल time कितना हो गया सेवन, यानी कितना गया मेरे पास एक सौ बीस बटे सात। क्लियर है बात, इतनी बात समझ में आई? मतलब आप दो के लिए तो ये कर सकते हो, लेकिन अगर तीन के लिए आए, चार के लिए आए, तो हम इस एलसीएम मेथड का यूज करेंगे और फिर हम एवरेज Speed को क्या कर लेंगे, कैलकुलेट कर लेंगे। यहां तक बात समझ में आई? अब मेरी बात को और ध्यान से सुनो, ठीक है, इतनी बात क्लियर हुई। अब मैं एक एग्जांपल और दे देता हूं। सपोज क्या ये मेरे पास एक ट्रायंगुलर पार्क है। कैसा पार्क है, इक्विलेटरल ट्रायंगल के शेप का पार्क है। इक्विलेटरल ट्रायंगल की खासियत क्या होती है, इसकी तीनों भुजाएं आपस में बराबर होती हैं। जब किसी भी ट्रायंगल की तीनों भुजाएं आपस में बराबर होंगी तो क्या होगा, वो ट्रायंगल मेरे पास कैसा ट्रायंगल हो जाएगा, वो हो जाएगा मेरे पास इक्विलेटरल ट्रायंगल। तो ध्यान देना, यहाँ पे मेरे पास क्या है, पॉइंट ए है। पॉइंट ए से एक व्यक्ति चलता है किस Speed से, 10 किलोमीटर पर आवर की Speed से। बी पे पहुंचा और उसने अब Speed चेंज कर दी और कितनी कर दी, 20 किलोमीटर पर आवर। सी पर पहुंचा और उसने अपनी Speed को कर दिया कितना, 60 किलोमीटर पर आवर। ठीक है, ध्यान देना, मेरे पास क्या है, एक ट्रायंगुलर पार्क है। वो ट्रायंगुलर पार्क ऐसा है, इक्विलेटरल ट्रायंगल के शेप का पार्क है। पॉइंट ए से एक व्यक्ति चलता है 10 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से, पहुंचा पॉइंट सी पर, सॉरी सी पर पहुंचा, सी से चलता है, ए से सी पे चला, सी पे पहुंचा, सी पे उसने अपनी Speed बदल ली, कितनी कर ली 20, फिर बी पे पहुंचा, बी से फिर उसने ए पे पहुंचा और अपनी Speed को चेंज कर लिया। तो इस पूरी जर्नी में उसकी जो एवरेज Speed है वो क्या होगी? तो सिंपल सी चीजें, आप क्या करेंगे, एक तरफ आपने Speed लिख लेना है, Speed है यहाँ पे दस ले, कुछ भी पहले ले लो, कोई दिक्कत नहीं है, 10, 20 और 60, ठीक है ना। ये मेरे पास Speed है, मेरे को distance चाहिए तो हम क्या करेंगे, Speed का एलसीएम लेंगे। क्या करेंगे, Speed का एलसीएम लेंगे। तो 10 20 60 का एलसीएम तो 60 ही होगा। मेरे को time चाहिए तो time बराबर होता है distance अपॉन Speed, हो गया 6, 2 तिया और 6, ठीक है। तो मेरे पास टोटल टाइमिंग कितना आ गया, टोटल time मेरे पास कितना आ गया, 6 3 9 1 10। आपको चाहिए क्या, आपको चाहिए एवरेज Speed. एवरेज Speed मेरे पास क्या होता है, total distance upon total time, ठीक है ना। तो टोटल distance क्या है, 60 इसकी भी चली, 60 इसकी भी चली, 60 इसकी भी चली, यानी थ्री इंटू सिक्सटी। और टोटल time कितना है मेरे पास, 10 कर लिया, कितना आ गया मेरे पास, 18 किलोमीटर पर आवर। इतनी बात समझ में आई? I hope आपको इतनी बात समझ में आई होगी कि हम कैसे एवरेज Speed को कैलकुलेट करेंगे अगर distance हमारे पास सेम है। और अगर distance सेम नहीं है तो हम फॉर्मूला लगाएंगे क्या, total distance upon total time का। यहां तक बात क्लियर हुई? I hope आपको इतनी बात क्लियर हो गई होगी। तो चलिए बढ़ेंगे आगे थोड़ा सा अगले कॉन्सेप्ट पे। ध्यान देना, मैंने क्या कहा, मेरे पास दो बॉडीज हैं, ए और बी, ठीक है ना। अभी अपन बात करेंगे किसकी, now we are talking about relative speed, ठीक है ना। हम बात करेंगे किसकी, रिलेटिव Speed की हम बात करेंगे। मैंने कहा दो बॉडीज हैं मेरे पास, ए और बी, ठीक है, both are going in the same direction, दोनों क्या कर रही हैं, एक ही दिशा में जा रही हैं, with the speed v1 and v2। What I am going to say, मैं क्या कह रहा हूं, मेरे पास दो बॉडीज हैं v1 and v2, both are going in the same direction, दोनों एक ही डायरेक्शन में जा रही हैं। तो जब कभी भी दो बॉडीज सेम डायरेक्शन में जाती हैं तो इनकी रिलेटिव Speed क्या होती है, दोनों का डिफरेंस, ठीक है ना। अब रिलेटिव Speed यहां पे मैं बोल देता हूं, v1 बड़ा है v2 से, डिफरेंस का मतलब याद रखिएगा मैंने हमेशा बताया है बड़े में से छोटा, तो यहां पे बड़ा कौन है, v1, v1 minus v2। याद रखिएगा कभी भी दो बॉडीज सेम डायरेक्शन में जाएंगी, किसमें जाएंगी, सेम डायरेक्शन में जाएंगी, तो उनकी रिलेटिव Speed हमेशा क्या होगी, उसमें अंतर होगा। और मैंने तुम्हें Speed के बारे में क्या बोला है, यूनिट समय में चली गई दूरी ही मेरे पास Speed है। मतलब अगर दोनों एक ही बॉडी सेम डायरेक्शन में जाएंगी तो इनके बीच की distance कम होती जाएगी, इस वजह से Speed कम हो रही है। क्लियर है बात, इतनी बात समझ में आई? ये तो एक बात रही। अब मैं कहूं मेरे पास दो बॉडीज हैं ही, ठीक है ना, अभी both are going in the same direction तो हो गया। अब हम बात करेंगे if both are going in the opposite direction, ठीक है, बात को समझना। What I am going to say, इसकी Speed कितनी है v1 और इसकी Speed कितनी है v2। जब कभी भी दो बॉडीज अपोजिट डायरेक्शन से आए, चाहे ऐसे आए और चाहे ऐसे जाएं, ठीक है ना, जब कभी भी दो बॉडीज अपोजिट डायरेक्शन में जाएं तो उनकी जो रिलेटिव Speed होती है वो हमेशा क्या होती है, ऐड होती है। रिलेटिव वेलोसिटी या रिलेटिव Speed कुछ भी बोल दो, वो क्या होगी, ऐड होगी, यानी v1 प्लस v2। इतनी बात समझ में आई कि नहीं आई? आई होप आपको इतनी बात समझ में आई होगी। सेम डायरेक्शन है तो माइनस, अपोजिट डायरेक्शन है तो एडिशन। इतनी बात समझ में आई? बहुत ज़रूरी है ये चीज़ समझना, ठीक है ना। रिलेटिव Speed क्या है, ठीक है, इतनी बात समझ में आई। चलो इतनी बात क्लियर हो गई। रिलेटिव Speed क्या है, अगर हम सेम डायरेक्शन में जा रहे हैं तो रिलेटिव Speed क्या होगी, उसका डिफरेंस। अगर हम लोग अपोजिट डायरेक्शन में जा रहे हैं तो रिलेटिव Speed क्या होगी, उनका सम। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं, ठीक है, ध्यान देना। इतनी बात क्लियर हुई? आई होप आपको इतनी बात क्लियर हुई होगी। इतनी बात क्लियर है, आई होप इतनी बात क्लियर है। आप मेरी बात को ध्यान से सुनिएगा। क्या मैं अगर आपसे कहूं, ये पूरा जो मैंने अभी तक बता दिया, ये हमारे पास Speed time distance का कॉन्सेप्ट है, हल्का सा कॉन्सेप्ट मेरे पास ट्रेन का भी है। मैं अगर आपसे कहूं मेरे पास क्या लिखा हुआ है, मैंने कहा तुम्हारे पास लिखा है सेवन की पावर सिक्सटी नाइन और मेरे पास लिखा है zero point zero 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 seven. मुझे बताओ बड़ा कौन है? आप कहोगे यही बड़ा होगा। भाई सेवन को सिक्सटी नाइन बार मल्टीप्लाई किया है, मतलब बहुत बड़ी वैल्यू। और अगर मैं इसकी बात करूं जीरो पॉइंट ज़ीरो सेवन, बहुत ज़्यादा छोटी वैल्यू, ठीक है ना। कहने का मतलब क्या है, ये बहुत ज़्यादा बड़ी है एज कंपेयर टू दिस। इस वैल्यू के कंपैरिजन में ये वैल्यू बहुत ज़्यादा बड़ी है। तो कहने का क्या मतलब है, अगर ये सागर है, क्या अगर ये सागर है तो ये एक तुच्छ बूंद है, ठीक है ना। तो सागर में अगर आप कुछ एक लोटा पानी भी डाल दोगे ना, सागर को कोई फर्क नहीं पड़ेगा। यही बात होती है ना, अगर सागर में आपने एक लोटा पानी भी डाल दिया ना तो उसको कोई फर्क नहीं पड़ेगा, और उसमें से हमने तुम कुछ निकाल भी लिया ना तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। कहने का मतलब क्या है, इसको अगर हम इसमें डालेंगे, ऐड करेंगे, तो इस वैल्यू को कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, बिकॉज ये अपने में इतना है, अथाह है, मतलब कोई सीमा नहीं है, कमी नहीं है, ठीक है ना। तो भाई ध्यान देना, इतनी बात समझ में, मतलब इसको इसमें जोड़ेंगे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। इसी तरह अगर मैं आपसे कहूं, मेरी ड्राइंग अच्छी नहीं है, ध्यान देना, मैंने कहा ये मेरे पास क्या है, एक ट्रेन है, दुख दुख मंडल है ना, ये मेरे पास क्या है, एक ट्रेन है, ठीक है ना, और ये एक आदमी खड़ा है, ठीक है ना, भाई ध्यान देना, मैंने क्या कहा, एक ट्रेन है और ये एक आदमी है। अगर ये ट्रेन इस आदमी को क्रॉस करेगी तो कितनी डिस्टेंस ट्रेवल करेगी, पहली चीज तो ये। तो सबसे पहली चीज तो ये ट्रेन मैंने बोल दिया 400 मीटर लंबी है। कितनी मीटर लंबी है, 400 मीटर। अब इस 400 मीटर ट्रेन के आगे इस आदमी की लंबाई कुछ है, कुछ नहीं है। कहने का मतलब क्या है, अगर ये ट्रेन इस आदमी को क्रॉस करेगी तो कितनी डिस्टेंस ट्रेवल करेगी, जितनी ट्रेन की लंबाई होगी। क्या, जितनी ट्रेन की लंबाई होगी, मतलब डिस्टेंस ट्रेवल करेगी कितनी, 400 मीटर। ये चीज समझ में आई कि नहीं आई? अगर कोई ट्रेन किसी आदमी, किसी पेड़, किसी आ, किसी खंबे या किसी पोल को पार करती है तो डिस्टेंस कितनी ट्रेवल होती है, जितनी ट्रेन की लंबाई होती है। ये चीज याद रखिएगा। या क्या बोला मैंने, अगर कोई ट्रेन किसी आदमी, किसी पेड़, किसी आ, किसी खंबे या फिर किसी पोल या किसी ऐसे ऑब्जेक्ट को पार करे जिसकी खुद में कुछ लंबाई नहीं है, तो डिस्टेंस कितनी ट्रेवल होने वाली है, जितनी ट्रेन की लंबाई है। यहां तक बात समझ में आई? I hope आपको इतनी बात समझ में आई होगी। अब मेरी बात को ध्यान से सुनना, ये तो एक बात रही, ठीक है ना। ऐसे मैं कहता एक ट्रेन है जिसकी लंबाई 400 मीटर है, उस वो किससे जा रही है, 20 मीटर पर सेकेंड की चाल से जा रही है, तो वो इस आदमी को कितने time पे क्रॉस करेगी, तो कोई दिक्कत नहीं है, time बराबर होता है distance अपॉन Speed. Distance आपका 400 है, Speed कितना है 20, यानी कितना आ गया आपके पास 20 सेकेंड। क्लियर है? क्वेश्चन कैसे आएगा, एक 400 मीटर लंबी ट्रेन है जिसकी Speed कितनी है 20 मीटर पर सेकेंड, एक आदमी को क्रॉस कितने समय में करेगी, तो आप बताओगे 20 सेकंड में। बात समझ में आएगी नहीं आई? क्या बताया, अगर कोई ट्रेन किसी आदमी, किसी पेड़, किसी खंबे या किसी ऐसे ऑब्जेक्ट को पार करती है जिसकी खुद में कुछ लंबाई है, तो डिस्टेंस कितनी ट्रेवल होने वाली है, जितनी ट्रेन की लंबाई होगी। इतनी बात क्लियर? अब देखो यहां तक तो बात क्लियर हुई। अब मैं कहता हूं मेरे पास एक ट्रेन है, देखो मेरी ड्राइंग बहुत गंदी है, ठीक है, ये ट्रेन है और मैंने कहा ये 500 मीटर लंबी ट्रेन है, ठीक है ना, और ये मेरे पास क्या है, एक ब्रिज है। क्या है, ब्रिज, ब्रिज बोल सकते हैं या पुल बोल सकते हैं, जो भी आप बोलना चाहिए। और इस पुल की लंबाई कित-, ब्रिज की लंबाई कितनी है, 200 मीटर। अगर मैं तुमसे कहूं अगर ये ट्रेन इस ब्रिज को पार करेगी तो कितनी डिस्टेंस ट्रेवल करेगी। अब इसके सामने ये नेग्लेजिबल तो है नहीं, नेग्लेजिबल दिख रही है क्या? मुझे तो नहीं दिख रही भाई, 500 में 200 ऐड करोगे तो बहुत फर्क पड़ने वाला है। तो कहने का मतलब क्या हुआ, अगर कोई ट्रेन किसी ऐसे ऑब्जेक्ट को पार करे, क्या अगर कोई ट्रेन किसी ऐसे ऑब्जेक्ट को पार करे जिसकी खुद में कुछ लंबाई है, तो डिस्टेंस कितनी ट्रेवल होगी, वो अपनी डिस्टेंस को तो ट्रेवल करेगा करेगा, साथ में वहां पे जो दूसरा ऑब्जेक्ट है उसकी डिस्टेंस को भी वो ट्रेवल करेगा। मतलब यहां पे अगर मैं आपसे कहूं तो टोटल डिस्टेंस कितनी ट्रेवल हुई मेरे पास, 500 प्लस 200 यानी कितना हो गया? 700 मीटर। बात समझ में आई कि नहीं आई? इतनी बात क्लियर हुई कि नहीं क्लियर हुई? आई होप आपको इतनी बात क्लियर हुई होगी। क्या कहा मैंने, अगर कोई ट्रेन किसी ऐसे ऑब्जेक्ट को पार करे जिसकी खुद में कुछ लंबाई है तो distance कितनी ट्रैवल होने वाली है, वो अपनी distance को तो ट्रैवल करेगा करेगा, साथ में वहां पर जो दूसरा ऑब्जेक्ट है उसकी distance को भी वो ट्रैवल करेगा। ऐसे बोल सकते हैं हम, अगर कोई ट्रेन किसी पुल, किसी ब्रिज, किसी प्लेटफॉर्म, किसी दूसरी ट्रेन या किसी ऐसे ऑब्जेक्ट को पार कर रही है जिसकी खुद में कुछ लंबाई है, तो distance कितनी ट्रैवल होने वाली है, वो अपनी distance को तो ट्रैवल करेगा करेगा, साथ में वहां पर जो दूसरा ऑब्जेक्ट है उसकी distance को भी वो ट्रैवल करने वाला है। इतनी बात क्लियर हुई? आई होप आपको इतनी बात क्लियर हुई होगी, ठीक है ना। तो दो चीजें मैंने बताई, क्या, अगर कोई ट्रेन किसी खंबे, किसी आदमी, किसी पेड़, किसी पोल, किसी सिग्नल या किसी ऐसे व्यक्ति को पार कर रही है या किसी ऐसे ऑब्जेक्ट को पार कर रही है जिसकी खुद में कुछ लंबाई नहीं है, तो distance कितनी ट्रेवल होगी, जितनी ट्रेन की लंबाई होगी। दूसरी कंडीशन मैंने ये बताई, अगर कोई ट्रेन किसी ट्रेन, किसी पुल, किसी ब्रिज, किसी आ, या फिर किसी ऐसे ऑब्जेक्ट को पार कर रही है जिसकी खुद में कुछ लंबाई है, तो distance क्या होगी, ऐड होगी। वो ट्रेन अपनी distance तो चलेगा चलेगा, साथ में वहां पे जो दूसरा ऑब्जेक्ट है वो उसकी distance को भी ट्रेवल करेगा। इतनी बात क्लियर हुई? आई होप आपको इतनी बात क्लियर हुई होगी। याद रखिएगा distance हर कंडीशन में ऐड होती है, चाहे आप सेम डायरेक्शन में जाए चाहे अपोजिट डायरेक्शन में जाए, distance हर कंडीशन में क्या होगी, ऐड होगी। क्लियर हुई बात? आई होप आपको ये बात क्लियर हो गई होगी। तो चलिए बढ़ेंगे, यही हमारा कॉन्सेप्ट है, इतनी ही सारी चीजों से हम क्या करेंगे, पूरे टॉपिक को सॉल्व करेंगे, ठीक है ना। चलिए बढ़ते हैं पहले क्वेश्चन की तरफ। पहला क्वेश्चन आ चुका है मेरे पास, क्या, convert 90 kilometre per hour in metre per second, ठीक है ना। तो मैंने क्या बताया था तुम्हें, देखो मैंने तुम्हें यहां पे सिखाया था, क्या सिखाया था, देखो देखो अगर मेरे पास किसमें दे रखा है, मीटर पर सेकंड में, किलोमीटर पर आवर में बदलना है, तो आप क्या करेंगे, अट्ठारह बटे पांच का मल्टीप्लाई करेंगे। यही बताया था ना मैंने, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है। क्या करेंगे हम, देखो भाई सिंपल सी चीज है, किलोमीटर पर आवर में देखो मैंने आपसे क्या बताया था, वन किलोमीटर पर आवर किसके बराबर होता है, five by eighteen metre per second. इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है, क्लियर है। यह भी मैंने बताया था, एक किलोमीटर पर आवर में है, मीटर पर सेकंड में वो क्या होगा, पाँच बटे अट्ठारह। तो आपके पास किलोमीटर पर आवर में दे रखा है कितना, नाइन्टी किलोमीटर पर आवर में है, मीटर पर सेकंड में बदलना है, क्या करना है, पाँच बटे अट्ठारह का मल्टीप्लाई, अट्ठारह से करेंगे तो अठारह पच्चीस नब्बे पचम पच्चीस मीटर पर सेकेंड। बात समझ में आई? कितना आ गया हमारे पास? ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर हमारे पास क्या हो गया, क्लियर हो गया। क्लियर हुई बात? आई होप आपको ये बात क्लियर हो गई होगी। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। लिखा हुआ walking at five by fourth of his normal speed a man takes 48 minute less than the normal time, then find the normal time. देखो यहां पर सिंपल सी चीज है, distance. क्वेश्चन को पढ़ो, क्वेश्चन को पढ़ने के बाद ये समझो कि उसमें क्या है क्या रहा है और कांस्टेंट क्या है। भाई देखो यहां पर सिंपल सी चीज है, Speed में मेरे पास क्या हो गया, इंक्रीमेंट हुआ है। इन Speed में इंक्रीमेंट होने के बाद time कम लग रहा है। अब मुझे एक चीज बताओ, Speed ज्यादा है, time कम लग रहा है, मतलब कहने का क्या है, यहां पर distance कांस्टेंट है। मतलब अगर distance कांस्टेंट है तो भाई distance अगर कांस्टेंट होती है तो Speed जो होती है वो इनवर्सली प्रोपोर्शन होता है time के। इसका क्या मतलब होता है कि जो Speed का रेशियो होगा उसका रिवर्स रेशियो किसका होगा, time का। तो बोलेगा walking at five by fourth of his normal speed, तो भाई Speed लिखा मैंने यहां पे लिख दिया, ये नॉर्मल Speed है, ये अब आफ्टर that आप इनिशियल और फाइनल बोल देते हैं, ज्यादा आसान रहेगा, ठीक है ना। पहले उसकी Speed कितनी थी, चार, अभी कितनी हो गई फाइव, फोर का फाइव बाई फोर यानी फाइव हो गई, Speed ये हो गई। बात समझ में आई? चार से पांच में भाई walking at five by fourth of his normal speed, अगर उसकी नॉर्मल Speed फोर है, फोर का फाइव बाई फोर निकालोगे तो कितना आएगा, फाइव। Speed का रेशियो ये आ गया। तो time रेशियो का आएगा भाई, time रेशियो इसका रिवर्स हो जाएगा, तो मेरे पास time रेशियो कितना आ गया, फाइव रेशियो फोर। इतनी बात समझ में आएगी नहीं आई मेरे को ये बताओ, क्या तुम्हें इतनी बात समझ में आई कि नहीं आई? Distance अगर कांस्टेंट होती है तो Speed जो होती है इन्वर्सली प्रोपोर्शन होती है time के, तो जो हमारे पास Speed रेशियो होता है उसका रिवर्स रेशियो किसका होता है, time. तो यहां से यहां कितने की कमी हो रही है, एक की कमी हो रही है, रेशियो में एक की कमी हो रही है, ऐसे कितने की कमी हो रही है, 48 मिनट। तो वन बराबर मेरे पास आ गया 48 मिनट। तो आपसे पूछा क्या गया है, नॉर्मल time पूछा है, तो नॉर्मल Speed चार थी तो उसके लिए time कितना था, पांच रेशियो, तो एक रेशियो अड़तालीस है तो पांच रेशियो कितना होगा, अड़तालीस इंटू पाँच। ये मेरे पास मिनट में है, घंटे में बदलने के लिए हम क्या करेंगे, साठ से डिवाइड करेंगे, पाँच से काटो तो हो गया बारह, बारह से करेंगे तो बारह चौके अड़तालीस, कितना आ गया चार घंटे, कितना आ गया चार घंटे, यानी कि ऑप्शन नंबर ए हमारा यहाँ पर क्या हो गया, करेक्ट हो गया। क्लियर हुई बात? I hope आपको ये बात क्लियर होगी। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। Question number three, question number three क्या कह रहा है मेरे पास, a man covers 840 meters at 45 kilometre per hour, then find the time taken. आप जानते हैं distance बराबर होता है Speed इनटू time, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है। अब ध्यान देना, मेरे पास क्या दे रखा है, 840 मीटर, तो distance मेरे पास है 840 मीटर, Speed कितनी रखी है 45 kilometre per hour, kilometre per hour में है, मीटर पर सेकंड में बदलना है, किससे मल्टीप्लाई करेंगे, पाँच बटे अट्ठारह से, time चाहिए तो इंटू टी हो गया, नौ पचे पैंतालीस, नौ दूनी अट्ठारह, ठीक है। अब इधर इसकी बात मैं कर दूंगा तुमको कर दूंगा, देखो तो मैं पाँच से काटोगे तो पाँच दूनी दस हो गया, तो eighty four into two into two upon में कितना फाइव, ये मेरे पास है time. तो मैं करूंगा इसको चार चौको सोलह का छः, कैरी कितना हो गया एक, चार आठ बत्तीस एक तैंतीस बटे पाँच। अब इसको पाँच से हम डिवाइड कर देंगे तो मेरे पास कितना आ जाएगा, पाँच छः का तीस, पाँच सत्ते पैंतीस, पाँच दूनी दस, कितना आ गया? Sixty seven point two second. कितना निकल गया? Sixty seven point two second, यानी कि ऑप्शन नंबर बी हमारा यहाँ पर क्या हो गया? करेक्ट हो गया। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। Question number four, question number four क्या कह रहा है देख लेते हैं। देखा, a man covers 600 metre in 5 second, find the speed in kilometre per hour. भाई जान देना, आप जानते हैं distance बराबर होता है मेरे पास Speed इनटू time. देखो ध्यान देना, 600 मीटर इन 5, अब देखो 600 मीटर इन कितना देर में, 5 मिनट में, इनटू टी, ठीक है। तो 5 से काटेंगे कितने बार हो गया 120, तो time बराबर मेरे पास कितना है 120 मीटर पर मिनट, है ना। मीटर पर मिनट में दिया है और हमें कन्वर्ट करना है क्या, किलोमीटर पर आवर में, ठीक है। तो देखो भाई किलोमीटर पर आवर में हमें बदलना है, तो भाई देखो सिंपल ही चीज़ है, मेरे पास किस में है, मीटर पर मिनट, ठीक है ना, यही बोला है ना, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं। मैंने आपको सिखाया था एक किलोमीटर पर आवर जो होता है वो किसके बराबर होता है, पचास बटे तीन मीटर पर मिनट के। तो अभी मीटर पर मिनट में है तो तीन बटे क्या हो जाएगा, पचास kilo metre, sorry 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 kilometre per hour. Clear है, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है। एक मीटर पर मिनट किसके बराबर होगा मेरे पास, तीन बटे पचास किलोमीटर पर आवर, ठीक है ना, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं। तो ये मेरे पास हो जाएगा एक सौ बीस इंटू कितना, तीन बटे पचास, और ये मेरे पास क्या है, अच्छा अच्छा ये Speed होगा, ये Speed है, ठीक है, ये मेरे पास Speed है। तो Speed बराबर मेरे पास क्या हो गया, देखो एक सौ बीस इंटू तीन बटे पचास, जीरो से जीरो कट गया, बारह तीन हो गया मेरे पास छत्तीस बटे पाँच, या फिर मैं इसको लिख सकता हूँ बहत्तर बटे दस, यानी कितना आ गया seven point two kilometre per hour. कितना मेरे पास आ गया seven point two kilometre per hour, यानी कि ऑप्शन नंबर डी हमारे पास यहाँ पर क्या हो गया, करेक्ट हो गया। इसमें को, कोई दिक्कत नहीं है भाई। इसको थोड़ा सा सुंदर सा कर लेते हैं ना, एस है ना, इसको भी थोड़ा सा सुंदर सा कर लेते हैं, एस एस, ठीक है, इतनी बात क्लियर हुई। आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन आ गया हमारे पास क्या, walking at six by seven of his usual speed a man is twenty four minute late, ठीक है। The usual time taken by him to cover the distance is, देखो भाई ध्यान देना, walking at six by seven of his usual speed. तो भाई देखो सिंपल ही चीज़ है, Speed की बात की तो पहले उसकी Speed कितनी रही होगी सेवन, अभी कितनी हो गई है सिक्स। इतनी बात समझ में आई भाई। अगर पहले मैंने सेवन मानी तो सेवन का सिक्स बाई सेवन निकालोगे तो सिक्स ही हो गया। अब देखो इसकी वजह से time, भाई distance कांस्टेंट है तो Speed रेशियो अगर मेरे पास सेवन रेशियो सिक्स है तो time रेशियो क्या होगा, इसका रिवर्स हो जाएगा, यानी सिक्स और सेवन। अब यहां से यहां अगर मैं बात करूं कितना लेट हो रहा है रेशियो में, एक, इन जनरल कितना हो रहा है चौबीस मिनट, तो एक बराबर मेरे पास कितना आ गया चौबीस मिनट, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है।
तो यूजुअल time कितना होगा, छः रेशियो एक रेशियो कितना है चौबीस, तो छः रेशियो कितना होगा छः इंटू चौबीस, ठीक है ना। छः चौको चौबीस का चार कैरी कितना हो गया दो, छः दूनी बारह, तेरह चौदह, यानी कितना आ गया एक सौ चौवालीस मिनट। इतनी बात क्लियर हुई, I hope आपको इतनी बात क्लियर हुई होगी, ठीक है। ये बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे ये रहा, क्वेश्चन नंबर सिक्स हमारी स्क्रीन पे आ चुका है। इस क्वेश्चन को हमें करना है, कैसे करेंगे ध्यान देना। ठीक है, Rahul would reach his office 12 minute late if he would walked at 5 kilometre per hour from his house. He would reach 27 minute late if he walked at 4 kilometer per hour from his house. Find the distance between his house and office. देखो भाई ध्यान देना क्या कह रहा है, राहुल जो है अपने घर से ऑफिस जा रहा है। किस Speed से जाता है? पहले पांच किलोमीटर पर आवर की Speed से जा रहा है। किससे जा रहा है? पांच किलोमीटर पर आवर की Speed से जाता है और कितनी देरी से पहुंचता है? बारह मिनट की देरी से पहुंचता है। मैं क्या कह रहा हूं, वो सपोज उसका ऑफिस कितने बजे का है? आठ बजे का, तो उसको आठ बजे पहुंचना चाहिए ऑफिस। लेकिन जब वो पांच किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से जा रहा है तो कितनी देरी से पहुंच रहा है? बारह मिनट की देरी से पहुंच रहा है। मतलब कितनी देरी से पहुंच रहा है, कितने बजे पहुंच रहा होगा? आठ बजकर बारह मिनट पे। इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है। अब जब वो चार किलोमीटर पर आवर की Speed से जाएगा तो कितनी देरी से पहुंचेगा? सत्ताईस मिनट की देरी से पहुंचेगा। मतलब आठ बजे पहुंचना तो अभी कितने बजे पहुंच रहा होगा? आठ बजकर सत्ताईस मिनट पे। इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है भाई, घर से ऑफिस ही तो जा रहा है। दोनों कंडीशन में distance कांस्टेंट है। अगर distance कांस्टेंट होती है तो जो Speed रेशियो होता है उसका रिवर्स रेशियो क्या होता है मेरे पास? time का। तो time का यहाँ पे रेशियो कितना हो जाएगा मेरे पास? फोर रेशियो फाइव। इतनी बात समझ में आई। अब मुझे बताओ यहां से यहां टाइमिंग का डिफरेंस कितना है? तो भाई देखो तुम कहोगे ये हो गया पांच और कितना हो गया पंद्रह, पंद्रह का डिफरेंस है, पंद्रह मिनट का। कितने का डिफरेंस है? पंद्रह मिनट का डिफरेंस है। यहां से यहां कितना डिफरेंस है? एक का। तो एक बराबर मेरे पास हो गया पंद्रह मिनट। कितना हो गया? एक बराबर हो गया मेरे पास पंद्रह मिनट। तो आपको बताना है find the distance between house to office, किसी में ले लो। तो ये हमारे पास time कितना हो जाएगा भाई? time चार रेशियो एक बराबर कितना है? पंद्रह मिनट। तो एक बराबर कितना, वो चार बराबर कितना हो गया? साठ मिनट, यानी कितना आ गया मेरे पास? एक घंटा। कितना आ गया? एक घंटा। आपको चाहिए क्या? distance. तो distance बराबर होता है मेरे पास Speed इनटू time. तो इस वाली Speed के लिए time कितना निकाला हमने? एक घंटा, यानी पांच इंटू एक, यानी कितना आ गया? फाइव किलोमीटर। ठीक है ना, कितना आ गया? फाइव किलोमीटर। उसकी घर से ऑफिस की जो दूरी है वो कितनी है? पांच किलोमीटर है। ठीक है ना। एक चीज यहां पे समझने की बात है, क्या समझने की बात है कि मैं क्या कह रहा हूं, ध्यान से सुनना। कभी भी यहां पे दोनों बार लेट था, तो लेट प्लस लेट कभी भी आए तो आपको टाइमिंग को क्या करना है? टाइमिंग को माइनस करना है। मैं ऐसे लिख देता हूं, ठीक है, क्या कि लेट प्लस लेट हो, क्या हो? लेट प्लस लेट हो, या फिर अर्ली प्लस अर्ली हो।
अर्ली प्लस अर्ली हो, तो इन दोनों ही कंडीशन में time को हम क्या करते हैं, माइनस करते हैं। क्या करते हैं, माइनस करते हैं। अगर मेरे पास क्या है, अगर मेरे पास दोनों, अगर मेरे पास लेट प्लस अर्ली होता, या फिर मैं बोल सकता था क्या अर्ली प्लस लेट होता, तो इस कंडीशन में हमारे पास जो टाइमिंग होती वो क्या होती, ऐड हो जाती। ठीक है, बात समझ में आई। चलो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन हमारी स्क्रीन पे आ गया है। क्वेश्चन क्या है, starting from his house one day Suresh walks at a speed of 15 kilometre per hour and reaches his school 10 minute late. Next day he walks at the speed of 12 kilometer per hour, reaches the school 30 minute late. दोनों ही कंडीशन में लेट है, मतलब क्या होगा मेरे पास, सब्ट्रैक्ट होगा। How far is school from his house, ठीक है ना। तो भाई Speed की बात कर लेते हैं। तो पहले Speed कितनी थी, 15, जिसकी वजह से कितनी देरी से पहुंच रहा था, 10 मिनट की देरी से पहुंच रहा था। मैं कहता स्कूल 8 बजे का है तो कितने बजे पहुंच रहा होगा, आठ बजकर दस मिनट पे पहुंच रहा होगा। अगर कहता है Speed कितना हो गया है, 12, जब उसने कर दी Speed तो क्या हुआ, 30 मिनट की देरी से पहुंचा, मतलब कितने बजे पहुंच रहा होगा, आठ बजकर तीस मिनट पे, यही बात है ना। तो यहां से यहां कितना डिफरेंस आया टाइमिंग का, 20 का। अगर ये Speed रेशियो है तो time रेशियो क्या हो जाएगा भाई, इसका रिवर्स यानी बारह रेशियो पंद्रह। इसको और छोटा कर लो, किससे कर लेंगे हम, 3 से कर ले, तीन चौके बारह, तीन पच्चीस पंद्रह। तो time रेशियो मेरे पास कितना आ गया, फोर रेशियो फाइव। टाइमिंग में ये रेशियो में कितना ज्यादा लग रहा है, एक, इन जनरल कितना ज्यादा लग रहा है, 20 मिनट, तो एक बराबर आ गया मेरे पास 20 मिनट। तो चार बराबर मेरे पास कितना आ जाएगा, चार इंटू बीस मिनट, यानी कितना हो गया 80 मिनट। ठीक है, घंटे में बदलोगे तो क्या आएगा, अस्सी बटे साठ घंटे या फिर चार बटे तीन घंटे, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है, क्लियर है। तो इस वाले distance को इस वाली Speed से जब जा रहा है तो टाइमिंग कितना लग रहा है, फोर बाई थ्री। तो आपको distance चाहिए तो distance बराबर होता है speed into time. Speed is nothing but 15, time कितना है फोर बाई थ्री, थ्री से करेंगे थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, फाइव फोर ज़ा कितना गया ट्वेंटी किलोमीटर, कितना आ गया ट्वेंटी किलोमीटर। उसकी घर से स्कूल की दूरी जो है, सॉरी घर से उसकी स्कूल की दूरी कितनी है हमारे पास ट्वेंटी किलोमीटर, यानी कि ऑप्शन नंबर बी हमारा क्या हो गया, करेक्ट हो गया। क्लियर हुई बात, I hope ये बात क्लियर हुई है। आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। Question number eight, question number eight है क्या, देखते हैं। लिखा हुआ है a man travelled at certain distance by train at the rate of 25 kilometre per hour and walk back at the speed of 4 kilometre per hour. If the whole journey took 5 hour 48 minute then the distance was. देखो क्या बोला गया है, वो 25 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से जा रहा है और वापस किससे आ रहा है, 4 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से। और आने और जाने में लिखा हुआ है आने और जाने में उसको कुल कितना समय लग रहा है? पांच घंटे अड़तालीस मिनट। क्या लग रहा है? पांच घंटे अड़तालीस मिनट। तो देखो भाई सिंपल ये चीज़ है, Speed की बात करेंगे तो पहले Speed कितनी है? पच्चीस, अभी Speed कितनी हो गई? चार। अगर Speed रेशियो ये है, distance सेम है, तो हमारे पास time क्या हो जाएगा? Four ratio twenty nine, twenty five, ठीक है ना। तो यहाँ टोटल रेशियो में कितना time लग रहा है? Twenty nine. इन जनरल कितना लग रहा है मेरे पास? पांच घंटे अड़तालीस मिनट। तो पांच घंटे सबको मिनट में बदल लो, पांच घंटे को अगर बोलेंगे तो बारह पच्चीस कितना हो गया, सॉरी छः पच्चीस तीस, तीन सौ अड़तालीस मिनट है तो फोर्टी एट, तो कितना आ गया? थ्री फोर्टी एट, ठीक है ना। इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है। तो ट्वेंटी नाइन की वैल्यू किसके बराबर है? थ्री फोर्टी एट मिनट्स के बराबर। तो वन की वैल्यू निकालनी है मेरे पास, तो कितना होगा? Three four eight upon twenty nine. अब इसको डिवाइड करना है, इसको सॉल्व करना है, तो अगर हम इसको सॉल्व करेंगे तो हम इसको डिवाइड कर लेते हैं भाई, ट्वेंटी नाइन है, थ्री फोर एट करेंगे, कितनी बार में जाएगा? वन बार में, तो ये मेरे पास हो गया ट्वेंटी नाइन, तो ये मेरे पास पच्चीस कितना हो गया? आठ, कितना गया? टू टाइम्स, यानी ट्वेल्व बार में जा रहा है। तो वन की वैल्यू मेरे पास कितनी आ गई? ट्वेल्व। अगर मेरे पास वन की वैल्यू ट्वेल्व आ गई है तो फोर की वैल्यू कितनी होगी? फोर इंटू ट्वेल्व कितना आ गया? फोर्टी एट मिनट, ठीक है। आवर में चेंज करोगे तो क्या हो जाएगा? फोर्टी एट अपॉन में सिक्सटी, बारह चौके अड़तालीस, बारह पच्चीस साठ आवर, ठीक है ना। तो भाई सिंपल ही चीज़ है, इस वाली Speed से जा रहा है तो टाइमिंग कितना लग रहा है? फोर बाई फाइव। तो आपको क्या चाहिए? distance. क्या चाहिए? distance. distance बराबर है मेरे पास Speed इनटू time. Speed मेरे पास है पच्चीस, time हमने निकाला है four by five, five five जा ट्वेंटी फाइव, फाइव फोर जा ट्वेंटी किलोमीटर। कितना आ गया मेरे पास? ट्वेंटी किलोमीटर, यानी कि ऑप्शन नंबर सी हमारा यहाँ पर क्या है? करेक्ट है। क्लियर हुई बात? यहाँ तक बात क्लियर हुई होगी। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर नाइन, ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर नाइन क्या कह रहा है? The ratio of speed of A and B. Speed ratio दे रखा है किसका? ए और बी का। कितना दे रखा है? Three ratio five. If A takes eight hour more to cover a certain distance than B, ठीक है, then what will be the time taken to cover the distance by A. देखो हमारे पास द रेशियो ऑफ Speed का रेशियो दे रखा है, आठ घंटे ज्यादा लग रहे हैं सर्टेन distance बाय दे, तो भाई Speed रेशियो है तो time रेशियो कितना हो जाएगा? फाइव रेशियो थ्री। यहाँ पे कितना कम कितना समय लग रहा है भाई देखो दो, और यहाँ पे कितना है भाई आठ, ठीक है। A takes eight hour more, ठीक है ना, बिल्कुल सही बात है। यहाँ पे मेरे पास कितना गया? दो, दो बराबर कितना देखा? आठ, ठीक है, दो बराबर आठ है तो मेरे को बताओ एक बराबर कितना हो गया? चार। इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है। एक बराबर चार है तो time taken to cover distance by A कितना है? पाँच रेशियो, पाँच इंटू चार मेरे पास कितना गया? ट्वेंटी आवर।
कितना आ गया? Twenty hour. Option number B हमारा यहाँ पर क्या हो गया? करेक्ट हो गया। क्लियर है बात, सिंपल सी चीज़ है। आगे बढ़ते हैं, ध्यान देना अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन हमारी स्क्रीन पे ये रहा, क्वेश्चन हमारी स्क्रीन पे आ चुका है, अब करने की आवश्यकता है। तो देखो क्या है, a man can reach a certain place in thirty hours, ठीक है, if he reduces his speed by one by fifth he goes ten kilometre less in that time, ठीक है ना, कोई दिक्कत नहीं है। तो फाइंड द Speed. आप देखो थोड़ा सा दिमाग लगाओ, क्या दिमाग लगाओ, a man can reach a certain place in thirty hours, वो किसी प्लेस पे कितनी देर में जाता है? तीस घंटे में। If he reduces his speed by one by fifteen he goes ten kilometre less, ठीक है ना। उसने क्या किया, अपनी Speed को कम किया, Speed को कम करने की वजह से वो दस किलोमीटर कम चलता है उतने ही time में। मतलब यहां पर मेरे पास कांस्टेंट क्या है, time कांस्टेंट है, और जब time कांस्टेंट होता है तो speed is directly proportion to distance, मतलब जो distance रेशियो होगा वही Speed रेशियो होगा, या फिर जो Speed रेशियो होगा वही distance रेशियो होगा। तो यहां पे क्या, he reduces speed by one by fifteen, तो मैं अगर बोलूं उसकी पहले Speed कितनी थी, फिफ्टीन, फिफ्टीन में से वन बाई फिफ्टीन यानी वन की कमी, यानी अभी उसकी Speed कितनी हो गई, फोर्टीन। अगर Speed रेशियो ये है तो distance रेशियो भी सेम होगा, यानी पंद्रह और चौदह। यहां तक बात क्लियर है। तो अब मुझे बताओ यहां पर कितना, कितना किलोमीटर का डिफरेंस है रेशियो में, एक का इन जनरल कितना है, दस किलोमीटर, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है। तो distance कितनी हो गई, तो distance मेरे पास हो गई कितनी, डेढ़ सौ किलोमीटर हो गई ओरिजिनल distance. लिखा हुआ है फाइंड द Speed, तो Speed की कोई दिक्कत नहीं है, मेरे पास distance आ गई है, distance है मेरे पास डेढ़ सौ है ना। आपको चाहिए क्या Speed, तो distance बराबर होता है Speed इनटू time, तो इस distance है मेरे पास डेढ़ सौ, Speed हमको कैलकुलेट करनी है, time कितना लग रहा है तीस घंटे, जीरो से जीरो कट गया, तीन से काटो कितना आ गया पाँच, Speed मेरे पास जो आ गई वो कितनी आ गई फाइव किलोमीटर पर आवर, कितनी आ गई फाइव किलोमीटर पर आवर, यानी कि ऑप्शन नंबर सी हमारा यहां पर क्या हो गया, करेक्ट हो गया। क्लियर हुई बात, I hope आपको ये बात क्लियर हो गई होगी। तो चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चंस की तरफ। क्वेश्चन नंबर इलेवन, ठीक है, देखो क्वेश्चन क्या है, a car driver leaves Bangalore at eight thirty A M, ठीक है, and expect to reach a place three kilometre away from Bengaluru at twelve point साढ़े बारह P M. At ten thirty he finds that he was covered only forty percent of the distance. By how much he has to increase the speed of the car in order to keep up his schedule. देखो भाई ध्यान देना, क्वेश्चन क्या कह रहा है, एक कार ड्राइवर है जो बैंगलोर से निकलता है सुबह साढ़े आठ बजे और 300 किलोमीटर बैंगलोर, ठीक है ना, बैंगलोर से 300 किलोमीटर आगे साढ़े बारह बजे तक पहुँचने का वो रखता है कि इतने बजे पहुँच जाएँगे। साढ़े दस बजे उसे वो से ध्यान आता है कि उसने तो अभी केवल 40% distance को कवर किया है, तो उसको बताना है कि वो अपनी Speed को कितना बढ़ाए कि वो समय पर पहुँच जाए, ठीक है ना। तो ध्यान देना, घर से निकलना है कार साढ़े आठ बजे निकलता है, कितने बजे निकलता है, साढ़े आठ बजे, ठीक है, साढ़े आठ बजे निकला और वो एक्सपेक्ट कर रहा है कि वो कितने बजे पहुँच जाए, साढ़े बारह बजे पहुँच जाए। कितनी distance ट्रेवल करके भैया, ध्यान देना कितनी, 300 किलोमीटर की distance है, और वो चाह रहा है कितने बजे तक पहुँच जाए, साढ़े बारह बजे। लेकिन जब साढ़े दस बजता है, कितना बजता है भाई, ध्यान देना कितना बजता है, साढ़े दस, तो वो क्या पाता है कि उसने केवल कितनी distance ट्रेवल करी है, चालीस परसेंट distance ट्रेवल करी है। किसका चालीस परसेंट, इसका, ठीक है ना। तो चालीस परसेंट की बात करें तो तीन सौ का चालीस परसेंट कितना होगा, एक सौ बीस। कितना distance ट्रेवल करी भी उसने, एक सौ बीस किलोमीटर की distance ट्रेवल करी है। और कितनी देर में तय की है भाई, देखो ध्यान देना, यहाँ से यहाँ कितना समय हो गया है, दो घंटे। दो घंटे में उसने कितनी distance ट्रेवल करी है, एक सौ बीस किलोमीटर। भाई तीन सौ का अगर तुम चालीस परसेंट निकालोगे तो निकाल लो भाई, तीन सौ इंटू चालीस बटे सौ, चार तीन बारह, एक सौ बीस ही होगा ना, ठीक है। टोटल मेरे पास कितनी है, तीन सौ, इधर एक सौ बीस है, तो रिमेनिंग distance कितनी है, एक सौ अस्सी kilometre per hour. Kilometre distance hour में कब से होने लग गई, कितनी, एक सौ अस्सी किलोमीटर, ठीक है ना। रिमेनिंग distance कितनी है मेरे पास, एक सौ अस्सी किलोमीटर। अभी यहाँ पे अगर हम Speed की बात करें, यहाँ आठ, साढ़े आठ से लेकर दस के बीच में, तो यहाँ Speed क्या हो जाएगी, एक सौ बीस बटे दो, यानी कितना आ गया, सिक्सटी किलोमीटर पर आवर है Speed. अब क्या करनी है, बची हुई distance को किस Speed से ट्रेवल, मतलब बची हुई, अगर मैं बोलूं यहां से यहां तक इसको पहुँचने में कितना समय लगेगा, दो घंटे। तो अगर यहां पर Speed देखी जाए तो Speed क्या होगी, एक सौ अस्सी बटे दो, यानी कितना होगा मेरे पास, नाइंटी किलोमीटर पर आवर। इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है। तो आपसे पूछा गया है कि Speed को कितना बढ़ाया गया होगा, तो देखो भाई सिंपल चीज़ है, पहले Speed कितनी थी साठ, अभी कितनी है नब्बे, कितना बढ़ाया गया, तीस बढ़ाया गया। तीस किलोमीटर प्रति घंटे की चाल को मतलब इतने से अगर हम बढ़ाएँगे तो समय पर पहुँचेंगे शेड्यूल time पे, यानी कि ऑप्शन नंबर डी जो हो गया वो हमारे पास यहाँ पर क्या हो गया, करेक्ट हो गया। क्लियर हुई बात? I hope ये बात क्लियर हो गई होगी। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व क्या लिखा हुआ है, अच्छा सा क्वेश्चन है। A train runs towards a tunnel AB. A cat is seen from entrance A at a distance of two by fifth of AB in the tunnel. When train blows horn, cat starts running. If cat runs towards entrance, the train catches him at A, and if runs towards exit B, train catches it at the exit point B. Find the ratio of speed of train and cat.
देखो भाई बड़ी दुविधा है इस क्वेश्चन को लेके। क्वेश्चन क्या है? A train runs towards tunnel, एक टनल है ए बी, ट्रेन क्या कर रही है, कहीं से आ रही है और उस टनल की तरफ आ रही है, ठीक है। A cat seen from entrance A at a distance of, देखो a cat seen, a cat is seen from entrance A at a distance of two by fifth of A B tunnel. देखो भाई ध्यान देना, टनल ए बी में अंदर कहीं कैट बैठी है टू बाई फिफ्थ distance पे। जैसे ही ट्रेन ने उसको सीटी बजाई, उसने क्या देखा कि ट्रेन उसकी तरफ आ रही है, ठीक। When train blows horn cat starts running. जैसे ही उसने देखा ट्रेन, ट्रेन ने क्या किया, सीटी बजाई, बिल्ली ने क्या किया, भागना शुरू किया। अब बिल्ली ने कहां भागना शुरू किया ये देख लेते हैं। इफ आ, देखो यहां पे दो कंडीशन है, if cat runs towards entrance, अगर कैट एंट्रेंस की तरफ भागे, ठीक है ना, क्या करे, एंट्रेंस की तरफ भागे, then train catches him at point A, तो ट्रेन और बिल्ली कहां पे मिलेंगे, पॉइंट ए पे मिलेंगे। और if run towards exit B, और अगर बिल्ली एग्जिट बी की तरफ भागे तो कहां पे मिलेगी, पॉइंट बी पे मिलेंगी। तो find the ratio of speed of cat and train and cat. Question समझ में आया? फिर से सुनना, देखो इसको मैं ऐसे विजुअलाइज करवाता हूं तुम्हें, ठीक है ना। ये मेरे पास एक टनल है, ठीक है, टनल है ए और बी, ठीक है, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है। I hope आपको ये बात समझ में आ रही है। मैंने टनल ए बी है, ठीक है ना। ट्रेन आ रही है इधर से, क्या आ रही है, ट्रेन। मेरी ड्राइंग अच्छी नहीं है लेकिन आ रही है ट्रेन। ट्रेन इधर से आ रही है और ट्रेन ने सीटी बजाई और बिल्ली कहां बैठी है भाई, two by fifth of the distance, ऐसे बोला ना भाई, two by fifth of A B in the tunnel. तो अगर मैं बोलूं इस टनल की distance कितनी, मैं मान लेता हूं पांच यूनिट मान लेता हूं, कितना मान लेता हूं मैं, पांच। अगर मैं टनल की distance कितनी मान लेता हूं, पांच, तो बिल्ली कहां पे बैठी है, बिल्ली बैठी है क्या, टू पर। भाई फाइव का टू बाई फाइव मतलब बिल्ली यहां कहीं बैठी है। देखो यार मैंने कहा बिल्ली यहां पर, भाई ये टू है ना, ये टू यहां पर, बिल्ली मौसी यहां पर हमारी बैठी हुई है, ठीक है ना, बिल्ली मौसी बैठी है यहां पर। अब क्या हुआ, ट्रेन ने सीटी बजाई, दो कंडीशन है। पहली कंडीशन क्या है, बिल्ली किस तरफ भाग रही है, टनल ए की तरफ, पॉइंट ए की तरफ। ध्यान देना, ट्रेन ने सीटी बजाई, बिल्ली ने भागना शुरू किया। भाई बिल्ली किस तरफ भाग रही, पहली कंडीशन ले रहे, पहली कंडीशन में क्या कर रही है, बिल्ली पॉइंट ए की तरफ भाग रही है और ट्रेन बिल्ली से अगर इस तरफ भाग रही है तो कहां मिलेगी। सपोज ये दस बजे चलना शुरू करा इस ट्रेन ने, तो भाई ध्यान देना दस बजे चलना शुरू करा और मैंने बोला इस पॉइंट पे कितने बजे पहुंच गई, साढ़े दस पे पहुंच गई। तो सिंपल सी चीज है, जितने समय में बिल्ली यहां पहुंचेगी, सॉरी ट्रेन यहां पहुंचेगी, उतने समय में बिल्ली यहां पहुंचेगी। इतनी बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही? पहली कंडीशन समझ में आएगी नहीं है मेरे को ये बताओ।
भाई क्वेश्चन क्या कह रहा है, व्हाट क्वेश्चन सेज, मेरे पास एक टनल है ए बी, जो कि मैंने बोल दिया पूरी पांच है। यहां से इस वाले पॉइंट से यहां पर बिल्ली कितनी दूरी पे बैठी है, दो मीटर की दूरी पे बैठी है, दो यूनिट की दूरी पे बैठी है। जैसे ही ट्रेन ने सीटी बजाई, ट्रेन ने सीटी बजाई, बिल्ली ने क्या किया, भागना शुरू किया। बिल्ली किस तरफ भाग रही है, पहले टनल मतलब एंट्रेंस पे भाग रही है ए पर, और जैसे ही वो एंट्रेंस ए पे पहुंचती है वैसे ही ट्रेन यहां पर पहुंचती है। मतलब जितना समय ट्रेन को यहां आने में लग रहा है उतना ही समय बिल्ली को यहां पे आने में लग रहा है। बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही? इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है भाई। जितना समय ट्रेन को यहां से यहां आने में लगेगा उतना ही समय बिल्ली को यहां से यहां आने में लग गया। ठीक है, पहली कंडीशन ये है, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है, यहां तक बात क्लियर है। मतलब कहने का क्या है, जब ट्रेन एंट्रेंस ए पर पहुंचेगी तो बिल्ली कितनी distance ट्रेवल करेगी, दो, दो यूनिट की distance ट्रेवल करेगी। इतनी बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही? मैंने क्या बोला, जब ट्रेन एंट्रेंस ए पे पहुंचेगी बिल्ली भी एंट्रेंस ए पे पहुंच रही है, मतलब जितने समय में ट्रेन पॉइंट ए पर पहुंच रही है उतने ही समय में बिल्ली भी ए पर पहुंच रही है, मतलब उतने ही समय में वो कितनी ट्रेवल distance ट्रेवल कर रही है, दो यूनिट के distance ट्रेवल कर रही है। इतनी बात समझ में आई? I hope आपको इतनी बात समझ में आई होगी। ये पहली कंडीशन है, ठीक है ना। पहली कंडीशन सबको समझ में आई। का, का कौन सी कंडीशन है, जब बिल्ली जो है वो हमारे पास क्या टनल, टनल के जो एंट्रेंस पॉइंट ए है उसकी तरफ भाग रही है। अगर क्या करे बिल्ली किस तरफ भागे, सिंपल सी चीज है, अगर बिल्ली क्या करेगी, इस तरफ भागेगी, किस तरफ भागेगी, इस तरफ भागेगी, तो ट्रेन यहां पे पहुंचेगी और यहां पे मिलेगी, है ना। अच्छा मुझे एक चीज बताओ, सिंपल सी चीज है, ये टोटल कितना था मेरे पास, तीन था, दो था, तो ये कितना बचा होगा, तीन बचा होगा, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है। अब मेरी बात को ध्यान से सुनना, अब मेरी बात को एकदम ध्यान से सुनना। अब बिल्ली, अब देखो मैं तुम्हें एक चीज बताऊं, बिल्ली अभी इस तरफ भाग रही है, कितनी, किस तरफ भाग रही है, इस तरफ। अब बिल्ली जब इस तरफ भागेगी तो मुझे एक चीज बताओ, जब ट्रेन यहां पर पहुंचेगी तो बिल्ली, बिल्ली कितनी distance ट्रेवल करेगी, टू distance कवर करेगी कि नहीं, टू यूनिट कवर करेगी कि नहीं करेगी, मुझे ये बताओ भाई। जब एंट्रेंस पे देखो भाई, मैंने तुम्हें अभी क्या सिखाया था, जब ट्रेन एंट्रेंस ए पे पहुंचती है तो बिल्ली भी एंट्रेंस ए पे पहुंचती है, मतलब कितना समय ले, कितनी distance ट्रेवल करती है, दो distance. तो जितने समय में ट्रेन ए यहां पर पहुंचेगी उतने समय में यहां पे पहुंचेगी। मतलब अगर मैं बात करूं जितना यहां पे अगर मैं बोलूं ट्रेन ए पर पहुंचने में उसको कितना, कितना distance ट्रेवल कर रहा था, दो। तो सिंपल सी चीज है, जब ट्रेन, ट्रेन एंट्रेंस ए पे पहुंचेगी तो यहां पर बिल्ली कितनी distance ट्रेवल करेगी, दो किलोमीटर। अगर इस तरफ भाग रही तो इस तरफ, इस तरफ भाग रही तो इस तरफ। यहां तक बात समझ में आई। अब मेरे पास बिल्ली कहां पर आ गई, यहां पर आ गई। कहां पर आ गई बिल्ली, यहां पर आ गई मेरे पास, ध्यान देना, ठीक है, बिल्ली यहां पर आ गई। अब मेरे को एक चीज बताओ, यहां से यहां तक पहुंचने में और यहां से यहां तक पहुंचने में। ध्यान देना, देखो भाई सिंपल सी चीज है, अगर मैं आपसे यहां पर बात करूं तो सिंपल सी चीज है, यहां से अब ट्रेन यहां से चल रही है और ट्रेन यहां पर पहुंच रही है, बिल्ली यहां से चल रही है और यहां पर पहुंच रही है। यहां पे यहां बिल्ली कितनी डिस्टेंस ट्रेवल कर रही है, एक कर रही है कि नहीं कर रही है, और ट्रेन कितनी कर रही है, पांच। बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही? सेम time में, मतलब बिल्ली यहां से भागेगी तो यहां पर पहुंचेगी, ट्रेन यहां से जाएगी तो यहां पर पहुंचेगा। तो सेम time में अगर मैं आपसे बात करूं तो जो ट्रेन है पॉइंट ए से बी तक कितनी distance, कितनी distance ट्रेवल कर रही है, पांच, और जो बिल्ली है यहां से यहां तक कितनी distance ट्रेवल कर रहा है, एक। कहने का क्या मतलब हो गया, सिंपल चीज है, time कांस्टेंट है भाई, यहां से क्या यहां तक चला और यहां से यहां तक चला, सेम time लगा बिल्ली को पहुंचने में। तो भाई सिंपल सी चीज है, अगर distance कांस्टेंट है तो Speed जो होती है डायरेक्टली प्रोपोर्शन होती है time के। तो time का जो यहां पर रेशियो, देखो भाई सिंपल सी चीज है, इतनी बात समझ में आई। तो सिंपल सी चीज है, distance की अगर मैं बात करूं तो यहां पे distance की बात की जाए तो ट्रेन ने चली पांच, बिल्ली ने चली एक, ठीक है ना, इतनी बात समझ में आई कि नहीं? time कांस्टेंट है तो distance डायरेक्टली प्रोपोर्शन होगी Speed के। तो distance रेशियो सबको समझ में आया, ये ट्रेन का है, ट्रेन जब पांच चलेगी तो कैट कितना चलेगी, एक चलेगी। इतनी बात क्लियर है। जब ट्रेन हमारे पास पांच चलेगी तो कैट कितना चलेगी, यहां से यहां एक चलेगी। तो अगर distance रेशियो ये है तो Speed रेशियो भी कितना होगा, फाइव रेशियो वन। आपके पास दे रखा है क्या, आपसे यही पूछा है ना, speed ratio of train and cat, तो speed ratio of train and cat कितना आ गया, फाइव रेशियो वन। बात समझ में आई? क्वेश्चन बहुत अच्छा सा है, I hope आपको ये बात समझ में आई होगी। एक बार फिर से सुन लो क्या कह रहा है भाई। देखो एक टनल है ए बी, ठीक है, टनल ए बी में two by five fifth distance पे कैट बैठी है, एक ट्रेन आ रही है, कहीं से आ रही है, और जब वो हॉर्न देती है तो बिल्ली क्या करती है, दो कंडीशन है, एक बार क्या होता है टनल के एंट्रेंस की तरफ जाती है और एक बार एग्जिट की तरफ जाती है। तो जब वो एंट्रेंस की तरफ जाती है तो जितने समय में ट्रेन यहां पर पहुंचती है उतने समय में यहां पर बिल्ली पहुंच जाती है। बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही? तो यहां से यहां बिल्ली ने कितना distance ट्रेवल करा, दो ट्रेवल करा। मतलब कहने का क्या हुआ, जब ट्रेन एंट्रेंस पे आएगी तो बिल्ली कितनी distance ट्रेवल करेगी, दो यूनिट distance ट्रेवल करेगी, चाहे आप एंट्रेंस की तरफ जाओ चाहे आप एग्जिट की तरफ जाओ। यहां तक बात क्लियर हुई। दूसरी कंडीशन को उठाया, जब ट्रेन ए पर पहुंची तो distance कितनी चल रही होगी बिल्ली ने, दो चल रही होगी, मतलब बिल्ली यहां कहीं पहुंच चुकी होगी। टोटल पांच थी, इतनी दो थी, इतनी तीन थी, इतनी दो ट्रेवल करी, बची कितनी, एक। मतलब अब बिल्ली यहां पर है, ट्रेन यहां पर है, ट्रेन यहां से यहां पहुंच रही है जितने समय में, बिल्ली यहां से यहां पहुंच रही है उतने समय में। time हमारे पास कांस्टेंट है, तो जो हमारे पास distance रेशियो होता है वही Speed रेशियो होता है। तो इतनी देर में क्या किया, ट्रेन ने पांच ट्रेवल किया, बिल्ली ने एक ट्रेवल किया, यानी मेरे पास कितना आ गया, five ratio one. This is the distance ratio and this is also the speed ratio as well. Clear हुई बात? क्वेश्चन बहुत शानदार है। तो आंसर आपके पास कितना आ गया हमारे पास, फाइव रेशियो वन। क्लियर हुई बात? ठीक है, आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ।
क्वेश्चन नंबर थर्टीन, ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर थर्टीन क्या कह रहा है देख लेते हैं। लिखा हुआ, a person while walking diametrically across a semicircular playground takes 2 minutes less than if he had kept walking around a circular path from A to B. If walks 30 meter in 15 second, what is the radius of the playground? तो प्लेग्राउंड जो है ना वो सेमी सर्कुलर है। कैसा है मेरे पास प्लेग्राउंड? प्लेग्राउंड मेरे पास कैसा है? सेमी सर्कुलर है। ध्यान देना, क्या है मेरे पास? सेमी सर्कुलर है, ठीक है, ठीक है। कैसा है मेरे पास? सेमी सर्कुलर प्लेग्राउंड है। देखो देखो ऐसे मैं बना लेता हूं। क्या है मेरे पास? सेमी सर्कुलर प्लेग्राउंड है, ध्यान देना। ये मेरे पास एक सेमी सर्कुलर प्लेग्राउंड है, ध्यान देना। अगर मैं बात करूं, सिंपल सी चीज़ ये है, अगर मैं बोलता हूँ ये सेंटर है तो ये मेरे पास सेंटर हो गया, तो ये मेरे पास क्या हो जाती है? रेडियस, ये हो गई आर। मैंने रेडियस कितनी कंसीडर करी है? आर। बात को समझना, अगर ये इतनी distance are है तो ये पूरी टोटल कितनी हो जाएगी? टू आर हो जाएगी। और इतने की अगर मैं बात करूँ, ये मेरे पास सर्कुलर पाथ है तो ये मेरे पास क्या हो गया? पाई आर, ठीक है ना। इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है, सेमी सर्कुलर प्लेग्राउंड लिया मैंने। अब देखो क्वेश्चन क्या है मेरे पास, ध्यान देना। मेरे पास एक सेमी सर्कुलर प्लेग्राउंड है, ठीक है ना। अब person walks while walking diametrically, जब वो क्या करता है, डायमीटर के अलोंग जाता है, मतलब इसके थ्रू जाता है, ठीक है ना, तो उसको दो मिनट का कम समय लगता है जब वो किससे जाता है, इस पाथ से जाता है। बात को समझना क्या कह रहा हूं मैं, इतनी बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही भाई? यहां पर देखो सिंपल ही चीज है, जब वो डायमीटर के थ्रू जा रहा है तो उसको दो मिनट का कम समय लग रहा है, लेकिन जब वो कैसे जा रहा है, सर्कुलर पाथ में जा रहा है, तो उसको क्या लग रहा है, समय ज्यादा लग रहा है। तो सिंपल सी चीज है, कहने का क्या मतलब है, Speed कांस्टेंट है यहां पर भाई, देखो वही व्यक्ति जा रहा है, अगर वो इससे जाएगा तो दो मिनट कम लगेगा और इससे जाएगा तो समय भी पहुंचेगा। तो सिंपल सी चीज है, यहां पर हमारे पास क्या दे रखा है, सिंपल सा चीज है, यहां पर time कांस्टेंट नहीं है, यहां पे हमारे पास क्या कांस्टेंट है, Speed कांस्टेंट है। जब Speed कांस्टेंट होती है तो क्या होता है, जब Speed कांस्टेंट होती है तो distance is directly proportion to time. Clear है? तो अगर मैं बात करूं, सिंपल सी चीज है, जब डायमेट्रिकली जाएगा तो टू are जाएगा, और जब वैसे जाएगा सर्कुलर पाथ में तो पाई आर जाएगा, पाई आर को हम लिख सकते हैं बाईस बटे सात इंटू आर, आर से आर कैंसिल आउट हो गया, दो से ग्यारह, तो डिस्टेंस रेशियो मेरे पास कितना आ गया, सेवन रेशियो इलेवन। अगर डिस्टेंस रेशियो ये है तो टाइम रेशियो क्या होगा भाई, सेम होगा सेवन रेशियो इलेवन। तो यहाँ से यहाँ टाइम का डिफरेंस कितना है भाई, सात चार ग्यारह, ऐसे कितना दे रखा है, दो मिनट का, तो वन इज इक्वल टू मेरे पास कितना आ गया, one by two minute. Clear है, वन बाई टू मिनट आ गया मेरे पास, ठीक है। या फिर इसको अगर मैं बोलूँ तो वन बराबर थर्टी सेकेंड, या फिर मैं बोल सकता हूँ टोटल टाइम कितना लगेगा इस वाली डिस्टेंस को ट्रेवल करने के लिए, सात इंटू तीस, दो सौ दस सेकेंड। इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है, कितना आ जाएगा मेरे पास, दो सौ दस सेकेंड। अब आपको बात करनी है क्या, अब मेरे को एक और स्टेटमेंट गिवन है, क्या गिवन है स्टेटमेंट, वो क्या करता है, पंद्रह सेकेंड में, पंद्रह सेकेंड में तीस मीटर जाता है, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है। तो भाई टाइम कितना लग रहा है, दो सौ दस, ध्यान देना पंद्रह सेकेंड में जा रहा है वो कितना, तीस मीटर, ठीक है ना। तो आपको दो सौ दस सेकेंड में बताना है, तो दो सौ दस सेकेंड में कितना जाएगा बताओ, दो सौ दस सेकेंड में जाएगा कितना, थर्टी अपॉन फिफ्टीन इंटू दो सौ दस। क्लियर है, कितना आ गया मेरे पास, चार सौ बीस मीटर। क्लियर है, कितना जाएगा, चार सौ बीस मीटर, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है, कितना जा रहा है, चार सौ बीस मीटर। अब मुझे एक चीज बताओ, क्या ये चार सौ बीस मीटर कौन सी डिस्टेंस ट्रेवल कर रहा है, जब डायमेट्रिकली जा रहा है, मतलब इतनी डिस्टेंस को ट्रेवल करने में वो चार सौ मीटर है, इतनी डिस्टेंस मेरे पास क्या है, चार सौ मीटर। तो भाई सिंपल ही चीज है, टू आर की वैल्यू किसके बराबर है, चार सौ बीस के, तो आर की वैल्यू कितनी आ जाएगी, दो सौ दस मीटर के। तो जो मेरे पास सेमी सर्कुलर प्ले ग्राउंड है उसका जो मेरे पास रेडियस आ गया वो कितना आ गया, दो सौ दस मीटर आ गया। कितना आ गया मेरे पास, दो सौ दस मीटर आ गया। क्लियर हुई बात, आई होप आपको ये बात क्लियर हुई होगी। आगे बढ़ते हैं, अच्छा सा क्वेश्चन था, आगे बढ़ते हैं, ठीक है, आगे बढ़ते हैं, ध्यान देना अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन हमारी स्क्रीन पे ये रहा, देखो क्या कह रहा है। The ratio of the speed of three cars is three ratio five ratio six, then find the ratio of the time taken by these if these car to cover the certain distance. देखो distance कांस्टेंट है, distance कांस्टेंट है तो speed is inversely proportion to time. अगर मेरे पास क्या दे रखा है, Speed रेशियो दे रखा है कितना, थ्री रेशियो फाइव रेशियो सिक्स, कितना Speed रेशियो मेरे पास कितना दे रखा है, थ्री रेशियो फाइव रेशियो सिक्स, तो टाइम रेशियो क्या होगा, इसका रिवर्स हो जाएगा, यानी one by three one by five ratio one by six. और मैंने तुम्हें क्या बताया है, कभी भी रेशियोज को हम क्या नहीं करते हैं भाई, कभी भी रेशियोज को हम फ्रैक्शन के फॉर्म में नहीं लिखते, उसको अपन किस में लिखते हैं, इंटीजर के फॉर्मेट में। तो हम क्या करेंगे, एलसीएम लेंगे, तो इसका एलसीएम कितना आ गया भाई, तीस आ गया, तीस से मल्टीप्लाई करो, तीन दहम तीस, पाँच छः तीस, छः पच्चीस तीस, कितना आ गया दस छः पाँच, यानी कि ऑप्शन नंबर डी हमारा क्या हो गया, करेक्ट हो गया। क्लियर हुई बात? आई होप ये बात क्लियर हुई होगी। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या है, if a man, if a man decrease his speed by two by three then he will take one hour more to reach the certain distance. How much time will the man take to cover the same distance with his usual speed? ठीक है, ध्यान देना। क्वेश्चन क्या कह रहा है, if a man decrease his speed by two by three, तो भाई ध्यान देना, अगर मैं आपसे बात करूं Speed में कमी की गई है, टू बाई थ्री की कमी की गई, मतलब अगर उसकी Speed तीन थी तो तीन में दो की कमी की गई है, मतलब कितना लग गया, एक, Speed ही हो गई। Then he will take one hour more to reach the certain distance, तो time इसका रिवर्स हो जाएगा वन बाई थ्री, तो यहां से यहां time का डिफरेंस कितना है, एक, सॉरी दो है, तो दो बराबर कितना रखा है, वन आवर, तो वन इज इक्वल टू मेरे पास आ गया वन बाई टू आवर। यहां तक बात क्लियर। अब क्या पूछा गया है, how much time will the man take to cover the same distance with his usual speed, तो कोई दिक्कत नहीं है। देखो भाई ध्यान देना, सिंपल सी चीज है, time पूछा गया हुआ है तो time बराबर मेरे पास कितना हो गया, देखो वन रेशियो है तो वन इंटू कितना हो गया वन बाई टू, यानी कितना आ गया मेरे पास वन बाई टू आवर, कितना आ गया वन बाई टू आवर, यानी ऑप्शन नंबर डी हमारा यहां पर क्या हो गया, करेक्ट हो गया। क्लियर हुई बात? आई होप ये बात क्लियर हुई होगी। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारी स्क्रीन पे ये रहा, लिखा हुआ है मेरे पास क्या, Sarita walks at a speed of 15 kilometre per hour and reaches her school 12 minutes late. If she walks at a speed of 18 kilometer per hour, she reaches her school 3 minutes early, then find the distance of her school from her house. इस तरह का भी अपने क्वेश्चन किया हुआ था, ठीक है, फिर से करते हैं, देखो क्या है। देखो क्वेश्चन क्या है, Sarita walks at a speed of 15 kilometre per hour. तो भाई Speed की बात थी, पहले Speed कितनी थी, 15 किलोमीटर पर आवर थी, तो 12 मिनट की देरी से पहुंच रही थी। मैंने कहा उसको स्कूल पहुंचना कितना, 8 बजे पहुंचना, अभी कितने बजे पहुंच रही होगी, आठ बजकर बारह मिनट पे। जब उसने अपनी Speed कितनी कर दी, 18 कर दी, तो अब कितने देर, कितनी जल्दी पहुंच जा रही है भाई, 3 मिनट पहले पहुंच जा रही है, यानी 7:57 में पहुंच जा रही है। क्लियर है? अगर Speed रेशियो ये है तो time रेशियो क्या होगा, इसका रिवर्स हो जाएगा, यानी 18 और 15 किससे कर ले, तीन छंग अठारह, तीन पच्चीस पंद्रह, time रेशियो कितना हो गया, सिक्स रेशियो फाइव। अब मेरी बात को ध्यान से सुनना, यहां से यहां कितने टाइमिंग का डिफरेंस हो रहा है, 12 इधर 3 इधर, कितना हो गया 15, 15 मिनट का। ठीक है, मैंने बताया था अगर लेट प्लस अर्ली होता तो आप उसको ऐड कर देंगे, ठीक है ना। तो यहां से यहां कितना डिफरेंस है, एक, इन जनरल कितना है 15 मिनट का, ठीक है, ठीक है। तो अब मुझे बताओ इस time कितना लगा हमारे पास, छह इंटू पंद्रह कितना हो गया मेरे पास, 90 मिनट। कितना आ गया, 90 मिनट। तो distance बराबर होता है Speed इंटू time. Speed मेरे पास है 15, time कितना है 90 मिनट।
घंटे में बदलना है तो साठ से डिवाइड करेंगे, पंद्रह से कटेंगे, पंद्रह चौको साठ, ये हो गया पैंतालीस बटे दो, यानी मेरे पास कितना आ गया साढ़े बाईस, कितना आ गया साढ़े बाईस किलोमीटर, ठीक है, कितना आ गया साढ़े बाईस किलोमीटर, यानी कि ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो गया। क्लियर हुई बात? आई होप ये बात क्लियर हुई होगी। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन हमारे पास आ चुका है, लिखा हुआ है क्या, to cover a certain distance A takes 40 minute more than B, if the speed of A is this and speed of B is this, then find the total distance. कुछ नहीं, आसान सा क्वेश्चन है, कर लेंगे हम। क्या दे रखा है, ए की Speed दे रखी है 24, ठीक है, और बी की Speed कितनी दे रखी है हमारे पास 28। ये Speed है तो time इसका रिवर्स हो जाएगा, सेम distance कर रहे हैं 28 और 24, तो किससे करेंगे, सात चौक अट्ठाईस, चार छंग चौबीस, ठीक है। तो यहाँ पे यहाँ पे अगर मैं बोलूँ तो यहाँ से यहाँ कितना time लग रहा है ज़्यादा, एक रेशियो में एक ज़्यादा लग रहा है, इन जनरल कितना लग रहा है चालीस मिनट। तो एक बराबर मेरे पास है चालीस मिनट के, एक बराबर मेरे पास कितना है चालीस मिनट। पूछा क्या है हमसे, टोटल distance. तो भाई ध्यान देना, इस time सात है तो सात इंटू कितना हो जाएगा मेरे पास टोटल time, चालीस मिनट। घंटे बदलोगे तो कितना आ जाएगा साठ, कितना आ गया चौदह बटे तीन घंटे आ गया। आपको चाहिए distance, distance बराबर होता है Speed इंटू time. तो Speed इस वाले टाइमिंग के लिए इतनी है चौबीस, चौबीस इंटू कितना आ गया था मेरे पास चौदह बटे तीन, तीन अट्ठे चौबीस, चौदह अट्ठे एक सौ बारह किलोमीटर, कितना आ गया एक सौ बारह किलोमीटर, ठीक है ना। ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट हो गया। क्लियर है? आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 18 क्या है देखो, लिखा a man covers a certain distance by his car, if he reduces the speed of the car by 3 kilometre per hour it takes for, uh, takes 40 minute more than the first time, and if he increases the speed car by 4 kilometer per hour it will take 40 minute less than the first, then find the speed and distance. देखो भाई, सबसे पहली चीज तो इस क्वेश्चन की अगर मैं बात करूँ तो इस क्वेश्चन में हमारे पास क्या दे रखा है, यहाँ पे दो कंडीशन दे रखी है। क्या, a man cover a certain distance by his car, एक व्यक्ति है वो कुछ distance को किससे कवर करता है, कार से कवर करता है। If he reduces the speed of car by 3 kilometre per hour, अगर अपनी उसने अपनी Speed में तीन किलोमीटर प्रति घंटे की कमी करी जिसकी वजह से उसे 40 मिनट ज्यादा लगे, पहली कंडीशन। दूसरी कंडीशन क्या है, then the first time, ठीक है ना, and if he increases the speed car by 4 kilometre per hour, अगर उसने अपनी कार की Speed में क्या किया, चार किलोमीटर प्रति घंटे की वृद्धि करी तो 40 मिनट कम का समय लगा देन द फर्स्ट time, ठीक है ना। Find the speed and distance. देखो इसको हम थोड़ा सा कैसे करेंगे, ध्यान देना, इससे पहले मैं तुम्हें बता देता हूँ कुछ, ध्यान देना। पहली कंडीशन है, मैंने कहा, मैंने Speed बोल दी कितनी है, एस है, ठीक है ना। पहली कंडीशन में हमारे पास जो time बढ़ रहा है वो कितना है, ए है, कितना है, सॉरी इसको रहने दो, जैसे हम क्वेश्चन ही कर लेते हैं ना, ध्यान देना।
मैंने Speed क्या बोल दी, एस, ठीक है ना। फर्स्ट कंडीशन की बात करेंगे, ठीक है ना, फर्स्ट कंडीशन की हम बात करेंगे। तो Speed मेरे पास पहले थी एस, अभी Speed में क्या हुआ, डिक्रीज हुआ कि वृद्धि हुई, कमी हुई, वृद्धि हुई है शायद, ठीक है ना। Speed में क्या हुई है मेरे पास, कमी हुई है कितने की, तीन की। Speed में मेरे पास तीन की कमी हो गई तो Speed कितनी हो गई, एस माइनस थ्री। अगर मेरे पास ये Speed रेशियो है तो time रेशियो क्या होगा, distance सेम है तो क्या हो जाएगा, एस एस माइनस थ्री, ये हो जाएगा मेरे पास। अगर ये मेरे पास time है और टाइमिंग डिफरेंस दे रखा है, इसकी वजह से चालीस मिनट का क्या हो रहा है, चालीस मिनट का मेरे पास क्या हो रहा है, डिले हो रहा है। तो भाई देखो यहां से यहां डिफरेंस कितना आएगा, तीन, तीन बराबर कितना दे रखा है, चालीस, तो वन बराबर कितना गया, फोर्टी बाई थ्री। तो यहां से अगर मैं distance की वन की वैल्यू आ गई तो time मेरे पास कितना आ गया, देखो time आ गया मेरे पास forty by three into S minus three. और अगर मैं distance लिखूंगा तो distance बराबर होता है Speed इंटू time, तो Speed तो ऐसी ही है, time हमने कितना निकाला है S, S minus three upon में थ्री इंटू फोर्टी, ठीक है ना। इतनी बात समझ में आई। तो देखो यहाँ पे क्या निकल के आया, यहाँ पे मैं तुम्हें एक चीज बता दूं, यहाँ पे ये हमने निकाला है एक हिसाब से distance फार्मूला। Distance फार्मूला क्या होता है भाई, ध्यान देना, distance फार्मूला होता है S S minus A upon A into delta T. यही चीज हमने यहाँ पे कैलकुलेट करी है, ध्यान देना। देखो कभी भी हमारे पास इस तरह का क्वेश्चन आ जाएगा जिसमें Speed का डिफरेंस दे रखा है और टाइमिंग का डिफरेंस दे रखा है, तब हम distance फार्मूला लगाते हैं, क्या, S S minus A upon A into delta T, जहां पे एस क्या है Speed, ए जो है इंक्रीज या डिक्रीज है, अगर इंक्रीज है तो प्लस, डिक्रीज है तो सॉरी इंक्रीज है तो प्लस, डिक्रीज है तो माइनस, और डेल्टा टी है मेरे पास टाइमिंग डिफरेंस, यानी कितने कमी हुई कितने की, ठीक है ना। इतनी बात समझ में आई। तो ये प्रोसेस अपना लो या फिर डायरेक्ट distance फार्मूला लगा लो, बात एक ही है। तो अपन यहाँ पे डायरेक्ट distance फार्मूला लगाएंगे, ठीक है। इतनी बात समझ में आई, I hope इतनी बात समझ में आई होगी, ठीक है। चलो यहाँ पे पहली कंडीशन क्या है, distance फार्मूला लगाएंगे। Distance फार्मूला मैंने अभी बताया क्या होता है। Distance फार्मूला होता है distance is equal to S S minus A या फिर plus A minus A plus जो भी लगाओ अपॉन में ए इंटू डेल्टा टी, यानी टाइमिंग डिफरेंस। पहली कंडीशन उठाएंगे। पहली कंडीशन में अगर मैं आपसे बात करूं तो मेरे पास क्या दे रखा है, a man cover a certain distance by his car if he reduces the speed of car by three kilometre per hour. तो मैंने पहले Speed कितनी बोली थी, एस, अभी कितने की कमी हुई, तीन की, तो ये हो गया मेरे पास एस माइनस थ्री। नीचे भी कितना आएगा थ्री। टाइमिंग कितना ले रहा है, चालीस मिनट मोर, चालीस मिनट ज्यादा लिख रहा है, ऑलरेडी डिफरेंस देखा है, यानी चालीस बटे साठ मिनट में है तो घंटे बदलने के लिए क्या कर लिया हम साठ, ठीक है ना। पहली कंडीशन मेरे पास क्या आ गई, distance आ गई। दूसरी कंडीशन की अगर मैं बात करूं, दोनों डिस्टेंसेस आपस में बराबर ही होंगी, सेम distance है। दूसरी कंडीशन में Speed को बढ़ाया गया, कितना बढ़ाया गया, चार बढ़ाया गया। चार बढ़ाने की वजह से क्या हो गया, चालीस मिनट जल्दी से पहुंच गए, यानी चालीस बटे कितना हो गया साठ, अपॉन में कितना आ गया चार। दोनों डिस्टेंसेस है तो दोनों आपस में क्या होंगी, बराबर होंगी। जब ऐसा होगा तो हम क्या कर लेंगे, यहां से देखो ये से ये मेरे पास क्या हो गया, कैंसिल आउट हो गया, एस से एस कैंसिल आउट हो गया, ठीक है ना। अब ये फोर इधर जाएगा और थ्री इधर जाएगा, तो four S minus four three जा मेरे पास हो गया ट्वेल्व, इधर से थ्री ले जाएंगे हम तो थ्री एस प्लस कितना हो गया ट्वेल्व, तो एस बराबर मेरे पास कितना गया twenty four kilometre per hour. Speed आ गई मेरे पास। अभी Speed आ गई तो अपन को distance निकालनी है। अगर अपन को distance निकालनी है तो हम क्या करेंगे, इस Speed को चाहे distance है ना ये, चाहे इसमें रख दो चाहे इसमें रख दो, तो रख देते हैं भाई। एस कितना है चौबीस, ये हो गया चौबीस माइनस तीन, ये हो गया मेरे पास एस, उसके बाद S minus three upon three into कितना है फोर्टी बाई सिक्सटी। तो एस की जगह हम क्या रखेंगे बच्चे, चौबीस रखेंगे, तो क्या मेरे पास चौबीस, चौबीस में से हमने तीन घटाया तो मेरे पास कितना बचा इक्कीस इंटू चालीस बटे तीन इंटू साठ, है ना। बारह दूनी चौबीस, बारह पच्चीस साठ, तीन सत्ते इक्कीस, पाँच अट्ठे चालीस, ठीक है ना। आठ दूनी सोलह, सोलह सत्ते कितना हो गया एक सौ बारह, कितना आ गया एक सौ बारह किलोमीटर, ठीक है। तो मेरे पास Speed कितनी निकल के आई 24 किलोमीटर पर आवर, और distance मेरे पास कितनी आ गई 112 किलोमीटर, यानी कि ऑप्शन नंबर बी हमारा यहां पर क्या हो गया, करेक्ट हो गया। क्लियर हुई बात। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, इसी तरह का है। लिखा हुआ if a man walks 8 kilometre per hour faster it will take 30 minute less, if he walks 6 kilometre per hour slower it will take 40 minute more, find the distance kilometre. देखो भाई सिंपल चीज है, distance फॉर्मूला लगाएंगे। Distance फॉर्मूला क्या होता है, S S minus plus A into delta T upon में ए, ठीक है। तो यही अपन यूज करने वाले हैं भाई, ध्यान देना। तो पहले आठ किलोमीटर बढ़ाया गया है, तो एस था, एस प्लस एट हो गया, अपॉन में कितना आ गया एट, टाइमिंग का डिफरेंस कितना दे रखा है थर्टी मिनट लेस, इंटू कितना आ गया थर्टी। पहली कंडीशन। दूसरी कंडीशन के हिसाब से सिक्स किलोमीटर स्लोअर की है, तो X S minus six upon six, और यहाँ पे घंटे में बदलना है तो अपॉन में साठ, चालीस मिनट मोर, तो इंटू कितना आ गया चालीस बटे साठ। क्लियर हुई बात। अब इसको अपन सॉल्व करेंगे, ठीक है। इसको अपन क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे। एस से मेरे पास एस कैंसिल आउट हो गया, ये साठ से ये साठ कैंसिल आउट हो गया, ठीक है ना, ये जीरो से ये जीरो कैंसिल आउट हो गया, ठीक है। अब इसको हम कर लेते हैं भाई, देखो दो से करेंगे तो दो दूना दो तिया छः, ठीक है ना। क्लियर हुई बात। तो ये मेरे पास हो गया तीन तिया नौ, नौ एस प्लस तीन तिया नौ, आठ तिया चौबीस, सॉरी आठ नौ बहत्तर हो गया, ठीक है। इज इक्वल टू मेरे पास कितना आ गया आठ दूनी सोलह, ठीक है। कुछ कट गायब तो नहीं कर रहा हूँ मैं। अच्छा इसमें एक और देखो, ये मेरे पास आठ था और वो मेरे पास तीन है, देखो ठीक है ठीक है। यहाँ पर मेरे पास कितना गया थ्री थ्री जा नाइन, नाइन एस प्लस ये हो गया। अब यहाँ पे अगर हम बात करें तो ये मेरे पास क्या है आठ, और ठीक है कितना है आठ, आठ दूनी सोलह, सोलह एस माइनस कितना हो गया कुछ गड़बड़ तो नहीं कर रहा मैं, ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है। S S minus S plus eight हो गया, अपॉन में एट हो गया, थर्टी हो गया, S minus six upon six, ठीक है, सिक्सटी थ्री और फोर हो गया, ठीक है ठीक है, आठ दूनी सोलह हो गया, ठीक है, सोलह एस माइनस अगर मैं बोलूँ यहाँ पे मेरे पास कितना आ गया, सोलह छक्का छियानवे, ठीक है ना, तो ये मेरे पास कितना हो गया, सात एक्स, गड़बड़ है, नौ दो ग्यारह, छः दो आठ हो गया, नौ सात सोलह, ठीक है, सात से करेंगे कितनी बार हो जाएगा, सात दूनी चौदह, कितना बचा दो, सात चौक अट्ठाईस, एक्स की वैल्यू कितनी आ गई चौबीस, एक्स की वैल्यू मेरे पास आ गई चौबीस। अगर एक्स मेरे पास चौबीस आ गया है तो मेरे को चाहिए distance, distance बराबर क्या होगा, इसी में रख देंगे, एस की वैल्यू दी हो गया चौबीस इंटू चौबीस में से अगर हमने छः घटा दिया तो मेरे पास चौबीस में से अगर हम छः घटाएंगे तो मेरे पास कितना जाएगा अट्ठारह बटे छः इंटू चालीस बटे साठ, यही हो गया मेरे पास distance, ठीक है ना। तो छः चौको चौबीस हो गया, जीरो से जीरो घट गया, छः तीन अट्ठारह हो गया, कितना हो गया चार चौको सोलह तीन अड़तालीस किलोमीटर, सही है, कितना है अड़तालीस किलोमीटर। मेरे को लगा थोड़ा सा गड़बड़ हो गया कैलकुलेशन, क्लियर है बात, कितना आ गया मेरे पास अड़तालीस किलोमीटर, ठीक है, कितना आ गया अड़तालीस किलोमीटर। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आ गया क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी कह क्या रहा है ये देख लेते हैं हम पहले, ठीक है। लिखा हुआ, a man travels a certain distance by his car, if he increases his speed by 10 kilometer per hour then he would take 1 hour less time, but if he further increases his speed by 10 kilometer per hour then he further will uh, he will further take 45 minute lesser time, find the distance. तो कोई दिक्कत नहीं है, आराम से किया जाएगा। तो पहले वही चीज़ है, distance फॉर्मूला लगेगा, तो हम distance ऐसे लिख दे रहे हैं आपकी बार। फर्स्ट कंडीशन में क्या है, Speed को बढ़ाया गया दस किलोमीटर, मैंने पहले बोला था Speed एस है, अभी दस का इंक्रीमेंट हुआ तो एस प्लस टेन अपॉन में कितना आ गया टेन, अभी कितना हो रहा है वन आवर डिले, नहीं वन आवर अर्ली, ठीक है। ये मेरे पास आ गई एक, एक distance. दूसरी distance क्या होगी, फर्दर टेन किलोमीटर बढ़ाया गया, मतलब पहले दस बढ़ाई गई थी, अभी दस और बढ़ा दी गई है, यानी कितना हो गया S S plus twenty upon में कितना आ गया ट्वेंटी। अभी क्या कह रहा है फोर्टी फाइव मिनट लेसर time, मतलब पहले एक घंटा ले रहा था, अभी कितना लेस time ले रहा होगा, एक घंटा तो ले रहा होगा, साथ में एक घंटा और पैंतालीस मिनट, यानी कितना लेगा एक घंटा पैंतालीस मिनट, पैंतालीस मिनट को घंटे में बदल लो, पंद्रह तिया पैंतालीस, पंद्रह चौके साठ, कितना आ गया सात बचे चार। तो ये मेरे पास आ गया time, तो इंटू हम यहाँ पे कर देंगे सेवन बाई फोर। क्लियर है, both are the distances, both are equal. अब हम इसको जब बराबर कर देंगे तो ये जीरो से ये जीरो कैंसिल आउट, एस से एस कैंसिल आउट, तो ये मेरे पास बच गया कितना, चार दूनी आठ, आठ S plus eighty is equal to मेरे पास कितना आ गया seven S plus one forty, ठीक है ना। तो एस बराबर मेरे पास कितना आ गया एक सौ चालीस में से हमने अस्सी घटाना है, तो एस बराबर मेरे पास कितना आ गया भाई, 60। एस आ गया मेरे पास 60 किलोमीटर पर आवर। हमको चाहिए distance, हम किसी एक में रख देते हैं, तो distance बराबर मेरे पास कितना हो जाएगा, 60 इंटू सेवेंटी अपॉन में कितना, 10 इंटू वन, कितना आ गया 420 किलोमीटर। कितना आ गया मेरे पास 420 किलोमीटर, यानी कि ऑप्शन नंबर ए हमारा क्या हो गया, करेक्ट हो गया। क्लियर हुई बात? I hope आपको ये बात क्लियर हो गई होगी। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आ गया मेरे पास, लिखा हुआ है A car covers a distance of 840 kilometer at a constant speed. If the speed of the car had increased by 10 kilometer, sorry, decrease had been 10 kilometer per hour less, then it would have take 2 hour more to cover the same distance. What is the actual speed of the car? यहाँ पे भी हम क्या करेंगे, distance फॉर्मूला ही लगाएंगे। Distance फॉर्मूला क्या बताया था मैंने, S, S minus plus A upon A into delta T, ठीक है ना। तो distance हमारे पास ऑलरेडी गिवन है कितनी, 840। Speed हमें फाइंड आउट करनी है, तो Speed हमने तो मानी है एस, ठीक है ना। उसके बाद क्या हुआ है, Speed में 10 किलोमीटर प्रति घंटे की कमी की गई, तो एस माइनस टेन अपॉन में कितना आ गया 10, टाइमिंग कितना है 2 आवर मोर, तो ये हो गया 2, ठीक है जी, ये हो गया मैं 10 है, ठीक है। अब 2 से कर लो, कितनी बार में जाएगा, दो चौको आठ, दो दूना चार, तो मेरे पास एस, एस माइनस टेन किसके बराबर आ गया, 4200 के। तो भाई ध्यान देना, हमें यहाँ पे 4200 के ऐसे फैक्टर करने हैं कि उनका अंतर कितना बने, 10 बने। तो अगर मैं इसको लिखना चाहूँ तो ये कुछ ऐसे नहीं लिख सकता मैं, एस, एस माइनस टेन सत्तर इंटू साठ, ये हो जाएगा। अब देखो इन दोनों का डिफरेंस 10 है ना, तो भाई बड़ी वाली वैल्यू कौन सी होगी, छोटी वाली वैल्यू कौन सी होगी। भाई देखो एस माइनस टेन क्या है, छोटी वैल्यू है, और एस क्या है, बड़ी वैल्यू है, तो एस की वैल्यू कितनी होगी मेरे पास, 70। क्लियर है? आंसर कितना है मेरे पास, 70 किलोमीटर पर आवर। या तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन बना लो, या फिर क्या कर लो, इसके फैक्टर करके देख लो, जिसका डिफरेंस 10 आ रहा है, 10 आ रहा है बिल्कुल। एस कौन सी वैल्यू होगी, बड़ी वाली वैल्यू होगी, बहुत ऑब्वियस सी बात है। कितना आया आपके पास, 70 किलोमीटर पर आवर, यानी कि ऑप्शन नंबर बी हमारा यहाँ पर क्या हो गया, करेक्ट हो गया। आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर 22। देखो क्वेश्चन नंबर 22 क्या कह रहा है, An aeroplane covers a distance of 1500 kilometer at a uniform speed and reaches its destination by 30 minutes. ठीक है, okay. To reach a right time, the pilot increases speed by 250 kilometer per hour. Find the original speed of the aeroplane. Same thing we are using here distance formula. Distance formula हमारे पास क्या था, distance formula हमारे पास था S, S minus plus A upon A into delta T. ठीक है जी, ध्यान देना।
1500 किलोमीटर है, कितना है, 1500 किलोमीटर है। Speed मेरे को नहीं पता एस, अभी Speed में इंक्रीमेंट हुआ है ना 250 का, तो एस प्लस कितना आ गया 250, अपॉन में भी कितना 250। टाइमिंग डिफरेंस कितना दे रखा है ऑलरेडी हमारे पास 30 मिनट, 30 मिनट मतलब एक बटे दो घंटे, ठीक है। देखो अब इसको सॉल्व करोगे तो ये मेरे पास कितना आएगा, पच्चीस दूनी पचास यानी पाँच सौ, यानी मेरे पास कितना आ गया पंद्रह सौ, तो वही ये हो गया पाँच सौ इंटू पाँच सौ, ये मेरे पास कितना आ गया एस, एस प्लस ढाई सौ। अगर मैं इसको बात करूँ तो पंद्रह पचे पचहत्तर, यही होता है ना, कितना होता है पंद्रह पचे पचहत्तर, ढाई सौ का डिफरेंस चाहिए हमें, कितने का डिफरेंस चाहिए ढाई सौ का। यहाँ तक बात क्लियर हुई। देखो भाई सिंपल चीज़ है, ये मेरे पास ये आ गया, ठीक है, पंद्रह पचे मेरे पास हो गया पचहत्तर, डबल जीरो डबल जीरो। अब हमें इसके ऐसे फैक्टर करने हैं कि मेरे पास कितना आ जाए, उसका डिफरेंस कितना हो ढाई सौ। तो अगर मैं इसकी बात करूंगा तो सिंपल सी चीज़ क्या हो जाएगी, इसको मैं क्या लिख सकता हूँ साढ़े सात सौ इंटू एक हज़ार। क्या मैं ऐसे नहीं लिख सकता? बिल्कुल लिख सकता हूँ। लिख सकता हूँ कि नहीं लिख सकता बताओ मुझे। क्या मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ? बिल्कुल लिख सकता हूँ। डिफरेंस कितना है ढाई सौ का ही डिफरेंस और ढाई सौ का डिफरेंस होना चाहिए, बिल्कुल है। तो यहाँ पर बड़ी वाली वैल्यू कौन सी होगी एस प्लस टू फिफ्टी, छोटी वाली वैल्यू कौन सी होगी एस, तो एस की वैल्यू किसके बराबर आ गई साढ़े सात सौ, कितना आ गया साढ़े सात सौ, ठीक है ना, किलोमीटर पर आवर इसकी ओरिजिनल Speed है, ठीक है। यानी कि ऑप्शन नंबर डी हमारे पास क्या हो गया, करेक्ट हो गया, ठीक है। बात समझ में आई, बात समझ में आई, I hope समझ में आ गई होगी। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो चलिए बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन हमारे पास क्या है देखिएगा, देखा भाई, two person start to walk from the same point at the same time in the same direction to cover a certain distance at a speed of 3.75 kilometer per hour and 3 kilometer per hour. If first person reaches his destination before 30 minutes, then the second person find the distance traveled by them. तो कोई दिक्कत नहीं है, ए है मेरे पास, मेरे पास बी है, हमारे पास Speed दे रखी है, ए की Speed है 3.75, बी की Speed मेरे पास कितनी है 3, पॉइंट हटाया, डबल जीरो बढ़ाया, इसको सॉल्व किया, तीन से करेंगे तो तीन एकम तीन, तीन दूनी छः, तीन पचे पंद्रह, तीन से करा मेरे पास आ गया सौ। Speed की अगर बात करें तो पच्चीस पच्चे पच्चीस चौके, Speed रेशियो ये आया तो time रेशियो इसका रिवर्स हो जाएगा, यानी चार और पांच। यहां तक बात क्लियर है। आप मेरी बात को ध्यान से सुनना, यहां से यहां टाइमिंग का डिफरेंस कितना है एक, इन जनरल कितना दे रखा है मेरे पास थर्टी मिनट्स, तो वन बराबर थर्टी मिनट, या फिर अगर मैं बोलूं तो वन बराबर क्या हो गया हाफ आवर, कितना हो गया हाफ आवर आ गया। तो भाई इस वाली Speed से टाइमिंग कितना लग रहा है चार, तो चार इंटू हाफ आवर यानी कितना आ गया मेरे पास दो घंटा। तो इस वाली टाइमिंग के लिए Speed कितनी है 3.75, तो distance बराबर होता है मेरे पास Speed इंटू time.
तो Speed है मेरे पास 3.75, time है मेरे पास दो आवर, कितना आ गया पचहत्तर दूनी डेढ़ सौ, कैरी कितना हो गया एक, तीन दूनी छः एक सात, यानी कितना आ गया 7.5 किलोमीटर। कितना आ गया मेरे पास 7.5 किलोमीटर, यानी कि ऑप्शन नंबर सी हमारा यहां पर क्या हो गया, करेक्ट हो गया। क्लियर है? बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। Question number 24, what question number 24 says, लिखा हुआ a man drives a car at 40 kilometre per hour for 3 hours and a speed of 60 kilometer per hour for next point, uh, next 4.5 hour. After that he finds that he covered only 3/5 of the total distance. Then find the speed of the car if if the if, uh, if speed of the car if the it has to cover the remaining distance in 4 hours. बचे हुए समय को कितने समय में कवर कर ले, चार घंटे में कर ले। तो मेरी बात को एकदम ध्यान से सुनिएगा, क्या लिखा, a man drives a car at 40 kilometre per hour. किस Speed से जा रहा है, 40 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से जा रहा है, ठीक है। And at a speed of 60 kilometre per hour for next 4.5 hour, ठीक है। देखो भाई सबसे पहली चीज तो distance देख लेते हैं कितनी कवर की है। तो भाई 40 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से जा रहा है और कितने घंटे जा रहा है, तीन, यानी कितना आ गया मेरे पास 120 किलोमीटर। उसके बाद क्या कर रहा है भाई, Speed 60 किलोमीटर पर आवर है और कितनी देर में, 4.5 आवर में। अगर मैं इसकी बात करूँ तो ये मेरे पास कितना हो जाएगा भाई, जीरो पैंतालीस, पैंतालीस दुनिया में नौ तिया अट्ठारह हो जाएगा। देखो सिक्सटी इंटू कितना हो गया, साढ़े नौ बटे कितना हो गया, दो ही तो होगा, साढ़े चार का, तीस करेंगे है ना, दो तीन छः, कितना आ गया मेरे पास दो सौ सत्तर हो गया। कितना हो गया मेरे पास दो सौ सत्तर किलोमीटर। इसमें बात, इसमें तो किसी को दिक्कत नहीं है भाई, ठीक है। और करोगे तो छः पच्चीस तीस कैरी कितना हो गया, तीन छः चौको बीस, ठीक है। तो टोटल distance कितनी ट्रेवल हो गई मेरे पास, हो गई जीरो सात दो नौ दो और एक तीन, तीन सौ नब्बे किलोमीटर आ गया। He find that he covered only three by fifth. तो भाई थ्री बाई फिफ्थ की वैल्यू दे रखी है मेरे पास कितना, तीन सौ नब्बे, तो ये मेरे पास हो गया तेरह तिया उनतालीस, तो वन बराबर कितना हो गया सिक्स फिफ्टी। तो टोटल distance कितनी है, ये मेरे पास हो गया सिक्स फिफ्टी। इतनी बात क्लियर है। टोटल distance मेरे पास सिक्स फिफ्टी है। अब क्या बोले, then find the speed of the car if he has to cover the remaining distance. तो भाई उसने थ्री बाई फाइव कवर कर ली है, तो बची कितनी होगी टू बाई फाइव। तो टू बाई फाइव कवर करनी है तो फाइव से करेंगे तो तेरह पच्चीस पैंसठ। कितनी distance को कवर करनी है, दो सौ साठ distance की कवर करनी है। तो आप कितनी देर में, चार किलोमीटर। तो, तो आप जानते हैं Speed बराबर क्या होता है, distance अपॉन time. उसको 260 किलोमीटर कवर करना है कितनी देर में, चार। तो करोगे कितनी बार में जाएगा, चार से करेंगे, चार छंग चौबीस बचा दो, चार पच्चीस बीस, कितना गया पैंसठ किलोमीटर पर आवर। कितना गया, बची हुई distance को वो किससे जाएगा, पैंसठ किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से जाएगा, तभी वो क्या करेगा, चार घंटे में कवर कर पाएगा। क्लियर, आगे बढ़ते हैं। Question number 25।
क्वेश्चन नंबर 25 क्या कह रहा है देख लेते हैं। A person goes from Jaipur to Delhi at a speed of 60 kilometer per hour and returns at a speed of 80 kilometer per hour. Find the average speed. देखो भाई ध्यान देना, person goes to Jaipur to Delhi और देखो भाई सिंपल सी चीज है, distance सेम है, एवरेज Speed कैसे निकालोगे भाई, twice of 60 into x, 60 into 80 into upon में 60 प्लस 80, कितना हो गया भाई देखो दो इंटू साठ इंटू कितना हो गया अस्सी अपॉन में कितना हो गया आठ छः चौदह एक सौ चालीस, जीरो से जीरो कट गया, दो से काटो सात, छः अटे अड़तालीस, चार सौ अस्सी बटे सात किलोमीटर पर आवर। क्लियर है, आसान सा था। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 26, ठीक है ना। अब an aeroplane covers a distance of 300, पैंतीस सौ kilometre, 2000 kilometre and 500 kilometre at a speed of this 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 this, then find the average speed of the aeroplane. आप जानते हैं एवरेज Speed क्या होता है मेरे पास, total distance upon total time. तो सबसे पहले तो टोटल distance कितनी हो जाएगी मेरे पास, पैंतीस पाँच चार, मेरे पास कितना हो गया चार, चार हज़ार चार दो छः हज़ार, टोटल distance है मेरे पास चार हज़ार, छः हज़ार, सॉरी कितना है छः हज़ार, ठीक है। आप टोटल time निकालना है तो पहले वाले में 3500 है, कितना समय लग रहा है भाई, टी वन की बात कर ले, इसको टी वन बोल देते हैं, 500 कितना आ गया, कितना आ गया पाँच सत्ते पैंतीस, ठीक है, सात घंटे। टी टू की बात कर लेंगे तो मेरे पास है 2000, किससे, 400 से, ये भी कितना आ गया पाँच घंटे। और टी थ्री मेरे पास क्या है, पाँच सौ विस ढाई सौ, कितना आ गया दो घंटे। तो टोटल मेरे पास कितना आ गया सात पाँच बारह, है ना, सात पाँच बारह दो चौदह, यही होगा ना भाई, सात, सात चौदह कितना आ गया चौदह। तो ये मेरे पास हो गई एवरेज Speed, यानी तीन हजार बटे कितना आ गया सेवन, क्लियर, किलोमीटर पर आवर। यही मेरे पास क्या हो गई average speed, total distance upon total time. Clear, option number कौन सा, डी। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर 27, ठीक है ना। लिखा car run along the sides of a square ground, ठीक है, with the speed of this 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 this, according to what is the average speed. देखो भाई ध्यान देना, स्क्वायर की बात करते हैं भाई, किसकी बात करते हैं, स्क्वायर की खासियत क्या होती है, स्क्वायर की खासियत क्या होती है, उसकी चारों भुजाएं आपस में क्या होती हैं भाई, बराबर होती हैं, ठीक है। ये मेरे पास क्या है, स्क्वायर शेप का पार्क है, ध्यान देना मेरे पास क्या है, स्क्वायर शेप का पार्क है। क्या बोल रहा है, a car runs along the sides of a square ground. तो यहां से चलना शुरू करती है कार, पहले जाती है 30 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से, इस पॉइंट पे पहुंचती, इस पॉइंट पे उसने अपनी Speed को चेंज कर लिया और Speed हो गई 40 किलोमीटर पर आवर। इस पॉइंट पे पहुंची, फिर उसने अपनी Speed को कर लिया चेंज, कितना हो गया 50 किलोमीटर पर आवर। फिर इस पॉइंट पे पहुंची और Speed को चेंज कर लिया, कितना हो गया 60 किलोमीटर पर आवर। तो भाई distance सेम होती है, तो मैंने आपको एवरेज Speed निकालना सिखाया। आप क्या करो, Speed का एलसीएम ले लो और टोटल distance कंसीडर कर लो। तो मेरे पास है 30, मेरे पास है सॉरी तीस है मेरे पास मेरे पास है चालीस, मेरे पास है पचास, मेरे पास है साठ। ये मेरे पास Speed है, मेरे को distance कंसीडर करनी है तो मैं इसका एलसीएम ले लूँगा। कितना आएगा भाई देखो, साठ है ना, तो चार तिया बारह पच्चीस साठ। कितना चाहिए मुझे? बीस चाहिए, पाँच धाम पचास चाहिए, पाँच दूनी दस हो गया। देखो अगर मैं बोलूँ मेरे को यार देखो देखो साठ है ना, तो मेरे पास क्या होता है, बारह पच्चीस साठ होता है, चार तिया बारह, चार तिया बारह पच्चीस साठ। ये बात क्लियर हुई? हमने सबसे बड़ा नंबर लिया और उसको हमने यहाँ पे लिख लिया। अब पचास को हम ढूंढेंगे, पच्चीस दूनी पचास होता है, पाँच दूनी दस है, लेकिन पाँच की कमी, पच्चीस दूनी पचास हो गया। आठ पच्चीस चालीस होता है, दो की कमी इंटू दो कर लिया, और तीस है क्या, तीन दाम तीस, ठीक है। यही मेरे पास एलसीएम है, ठीक है ना। तो ये मेरे पास हो गया पच्चीस चौके सौ हो गया, और तीन दूनी छः, मतलब मैंने क्या बोल दिया छः सौ। एलसीएम मेरे पास कितना आ गया छः सौ। यहाँ बात समझ में आई, एलसीएम मेरे पास कितना आ गया छः सौ, ठीक है। एलसीएम मेरे पास छः सौ आ गया। अब ये मेरे पास distance है, मैं time की बात करूंगा, ठीक है ना। तीन से करेंगे और जीरो दो बार में जाएगा, ठीक है ना। चार से करेंगे तो कितनी बार में जाएगा, आ, देखो जीरो से जीरो कटा, छः सौ बटे तीस करोगे यार, दिमाग मेरा ज़्यादा चल रहा है, बीस होगा बाबू, कितना होगा बीस, ठीक है, ध्यान देना। चार से करेंगे कितनी बार में जाएगा, पंद्रह चौके साठ हो गया, बारह पच्चीस साठ हो गया, साठ धाम साठ हो गया, मतलब साठ धाम छः सौ हो गया, ठीक है। क्लियर हुई बात। तो एवरेज Speed क्या होती है भाई, एवरेज Speed होती है मेरे पास total distance upon total time. तो टोटल distance कितनी होगी, छः सौ इंटू चार, भाई सब में छः सौ छः सौ चला है, बारह पंद्रह हो गए सत्ताईस, है ना, सत्ताईस और दस हो गया मेरे पास सैंतीस, सैंतीस और बीस में अगर हम जोड़ेंगे, सैंतीस में बीस जोड़ता हो गया सत्तावन, तीन से करेंगे दो सौ हो गया, तीन दूनी छः, उन्नीस तीन सत्तावन हो गया, ये आ गया आठ सौ बटे उन्नीस किलोमीटर पर आवर। कितना आ गया आठ सौ बटे उन्नीस किलोमीटर पर आवर, यानी कि ऑप्शन नंबर ए हमारा यहाँ पर क्या हो गया, करेक्ट हो गया। क्लियर हुई बात। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। देखो क्वेश्चन आ गया, A man completes a certain journey by car if he travels 20 kilometer of distance and 50 kilometer of distance at 25 kilometer and 50 kilometer per hour respectively and remaining distance at 10 kilometer per hour, then find the average speed of the total distance। ठीक है ना, कोई दिक्कत नहीं है भाई, ध्यान देना। 20, उसके बाद मेरे पास हो गया 50, और उसके बाद मेरे पास कितना हो गया भाई 20 परसेंट, फिफ्टी परसेंट बचा कितना थर्टी परसेंट, ठीक है ना, कोई दिक्कत तो नहीं इसमें, ध्यान देना। मैंने Speed दे रखी है मेरे को, कितनी कितनी दे रखी है भाई, भाई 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 देखो बताओ कितनी दे रखी है, पच्चीस, पचास और दस, ठीक है। मैं time ये मैंने ले लिया Speed, मैं distance कंसीडर करता हूँ कितना, ध्यान देना, distance कंसीडर करूंगा मैं यहाँ पर देखो पच्चीस दूनी पचास, पाँच सौ मान लेता हूं मैं, टोटल distance कितनी मान लेता हूं मैं, पाँच सौ। कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, ठीक है। अब ये मेरे पास Speed है, अब मैं time निकालता हूं। देखो भाई सबसे पहली चीज तो जो पहला है, ये पहला है, ये दूसरा है और ये तीसरा है। तो भाई देखो पहला वाला केवल कितना कर रहा है, ट्वेंटी परसेंट कर रहा है, तो पाँच सौ का ट्वेंटी परसेंट कितना हो गया भाई, दस परसेंट पचास हो गया, तो ट्वेंटी परसेंट हो गया सौ। किस Speed से, पच्चीस, पच्चीस चौके सौ, यानी यहाँ पे कितना समय आ गया, चार घंटे, ठीक है। उसके बाद क्या कह रहा है, पचास परसेंट, पचास परसेंट हो गया ढाई सौ, किस Speed से, पचास से, कितना आ गया मेरे पास, पांच घंटे। बची कितनी मेरे पास, सौ और डेढ़ सौ, सौ और ढाई सौ मेरे पास कितना हो गया, साढ़े तीन सौ, साढ़े तीन सौ बचे कितना, डेढ़ सौ, कितना बचा, डेढ़ सौ, ठीक है, बचा है डेढ़ सौ। और किस Speed से जा रहा है, दस, कितना आ गया मेरे पास, पंद्रह, ठीक है ना, कितना आ गया, पंद्रह। यहां तक बात क्लियर हुई। ये मेरे पास ये आ गया। तो आपसे पूछा क्या गया है, फाइंड द एवरेज Speed. तो एवरेज Speed क्या होती है, total distance upon total time. तो टोटल distance मेरे पास कितनी है, पाँच सौ, और टोटल time मेरे पास कितना है, बीस चार चौबीस, ठीक है ना। कितना आ गया, बीस चार चौबीस को सॉल्व करो कितनी बार में जाएगा, पाँच, किससे करते हैं हम, आ, दो से करते हैं, चार से करते हैं, चार से करोगे तो कितनी बार में जाएगा, चार एकम चार, कितना बचा एक, चार दूनी आठ, चार पचे बीस, चार छंग चौबीस, कितना आ गया एक सौ पच्चीस बटे छः किलोमीटर पर आवर। क्लियर हुई बात, कितना आ गया एक सौ पच्चीस बटे छः किलोमीटर, यानी कि ऑप्शन नंबर सी। क्लियर है बात, आई होप ये बात क्लियर हुई होगी। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आया मेरे पास, देखो लिखा है a car covers 140 kilometre of a distance with the speed of 6 kilometre per hour and remaining distance with the speed of 10 kilometre per hour, ठीक है। If it reverse its speed it covers 8 kilometre more in the same time. Find the time taken by the car to cover the 140 kilometre and average speed of the car. कोई दिक्कत नहीं है भाई, ध्यान देना। टोटल आपको कितना चलना है, 140 kilometre with the speed of six and, ठीक है। देखो भाई ध्यान देना, अगर मैं आपसे बात करता हूं कि जब वो 6 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से जा रहा है और फिर 10 किलोमीटर की चाल से जा रहा है। अच्छा आप ये जानते हो ना, distance बराबर क्या होता है, Speed इनटू time. यही चीज हम यहाँ पे यूज कर लेंगे। तो पहली कंडीशन को उठा लेते हैं भाई, ध्यान देना। पहले जा रहा है 6 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से, ठीक है ना। हमको टाइमिंग नहीं पता है तो मैंने टाइमिंग क्या बोल दी, पहले वाले के लिए है टी वन प्लस दूसरी कंडीशन में जब 10 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से जा रहा है तो मैंने बोला सब समय कितना लगता है, टी टू। तो भाई distance देखो speed into time, speed into time distance, और टोटल distance ट्रेवल कर ली है कितनी, 140 किलोमीटर। क्लियर है।
अब क्या लिखा है, इफ इट रिवर्स Speed, अगर उसने Speed को चेंज कर लिया और सेम time जा, देखो लिखा हुआ है if it reverse its speed it covers 8 kilometre more in the same time. तो भाई time तो सेम ही लग रहा है, मतलब क्या है, सिंपल सी चीज़ है। अगर यहाँ पे मैं बात करूँ तो Speed को चेंज कर लिया तो टेन टी टू हो गया और ये मेरे पास क्या हो गया, सिक्स टी वन हो गया। और अभी कितने घंटे, कितना ज़्यादा ट्रैवल कर रहा है, 8 किलोमीटर ज़्यादा ट्रैवल कर रहा है, मतलब ये कितना हो गया 148। अब ये मेरे पास लीनियर इक्वेशन बन गई, इसको हम सॉल्व करेंगे फिर हमारा आंसर आएगा। तो हम क्या कर लेते हैं भाई, इसमें 5 का मल्टीप्लाई कर लेते हैं भाई, 6 और 10 टी वन के बराबर बना रहे हैं ना, ठीक है ना, ध्यान देना। अच्छा अच्छा एक चीज़ हमने Speed time चेंज, अच्छा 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 देखो एक चीज़ ध्यान देना, ये मेरे पास टी वन ही रहने वाला है और ये मेरे पास क्या होने वाला है, टी टू ही रहने वाला है, because same time बोला, Speed को चेंज किया, time थोड़ी ना चेंज किया है, ठीक है ना, टी वन टी टू, ठीक है। अब ये मेरे पास 5 हो गया, अब इसमें हम किससे करेंगे भाई, 3 से कर देंगे। जब हम ऐसा करेंगे तो मेरे पास हो जाएगा पाँच छः का तीस T, thirty T one plus मेरे पास कितना हो गया fifty T two is equal to मेरे पास कितना हो गया चौदह पच्चीस सत्तर यानी सात सौ। अब 3 से करेंगे तो ये मेरे पास हो गया तीस टी वन प्लस छः तीन अट्ठारह टी टू, और ये मेरे पास कितना हो गया आठ तीन चौबीस का चार कैरी कितना हो गया मेरे पास दो, चौदह तीन बयालीस, बयालीस और दो चौवालीस, ठीक है। अब इसमें से इसको माइनस कर दो, माइनस कर देते हैं भाई। जब हम माइनस करेंगे, माइनस माइनस माइनस, ये से ये कैंसिल आउट हो गया, 10 में से 8 गया कितना बचा दो, 4 में से 1 गया कितना बचा तीन, थ्री टी टू। अब ये मेरे पास क्या 10 में से 4 गया कितना बचा 6, 9 में से 4 गया कितना बचा 5, 6 में से 4 गया कितना बचा 2, 16 से करो, सोलह दूनी बत्तीस, सोलह से सोलह आ गया, टी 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 टू बराबर मेरे पास आ गया 8 घंटे, टी टू बराबर मेरे पास आ गया 8 घंटे। अगर टी टू बराबर मेरे पास 8 घंटे है तो हम टी टू की वैल्यू किसी में एक में रख देते हैं, पहले वाले में रख देते हैं, तो सिक्स टी वन प्लस ये मेरे पास कितना हो गया अस्सी इज इक्वल्स टू एक सौ चालीस। तो सिक्स टी वन में से अगर मैं बोलूँ तो ये मेरे पास आ गया सिक्सटी, तो टी वन बराबर मेरे पास आ गया 10। तो मेरे पास टोटल time कितना आ गया, T one plus T two मेरे पास टोटल कितना हो गया भाई दस प्लस आठ यानी कितना आ गया अट्ठारह घंटे। ये मेरे पास क्या आ गया टोटल टाइमिंग अट्ठारह घंटे दिख रहा है आपको, दो ऑप्शंस में दिख रहा है, चलो कोई बात नहीं। अब आपसे क्या पूछा गया, find the time taken by the cover the 140 kilometre, ठीक है, time निकाल लिया, एवरेज Speed निकाल लिया, तो distance Speed बराबर क्या होता है, distance अपॉन time, ठीक है ना। तो distance मेरे पास 140 है और Speed मेरे पास क्या है, देखो भाई ध्यान देना, अब मेरे पास Speed ये है, टोटल time कितना है 10 और 8 18, ठीक है। सॉल्व करोगे तो कितना आएगा, 2 से काटोगे 70, 2 से काटोगे आएगा 9, 9 से करोगे 9 सत्तर तिरसठ, कितना बचा 7, कितना आ गया मेरे पास ये आ गया मेरे पास, क्लियर है। तो ऑप्शन नंबर बी हमारा क्लियर है, 18 घंटे, और Speed कितनी आ गई, seven whole seven by nine kilometre per hour. Clear है बात? आई होप आपको ये बात समझ में आई है। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है देख लेते हैं भाई। क्या लिखा हुआ है, two guns were fired from the same place at an interval of 25 minute, but a man sitting in the train going away from the place hears the firing 30 minute after the first. ठीक है, if the speed of train is 50 kilometre per hour then find the speed of sound. देखो भाई हमारे पास क्या है, दो गन है, दोनों को फायर किया जाता है, कितनी देर पे अंतराल पे, 25 मिनट के अंतराल पे। मतलब अगर मैं बोलूं एक गन अगर चल रही है 10 बजे तो दूसरी गन कितने बजे चल रही होगी, दस बजकर पच्चीस मिनट पर। ध्यान देना, यहां तक बात समझ में आई। लिखा हुआ but a man sitting in the train going away from the place hear the firing 30 minute after the first. मतलब देखो सिंपल ही चीज है, यहां पर था आदमी, चला, चलता गया चलता गया चलता गया। भाई सिंपल सी चीज है, अगर मैं बात करूं तो आदमी यहीं पे तो नहीं खड़ा है जो इसको यहीं पे सुनाई देगी, भाई वो ट्रेन चल रही है तो इस तरफ जा रहा है तो ये इस तरफ चला गया होगा। तो भाई सिंपल चीज है, कहने का मतलब क्या है, उसको कितनी देर में सुनाई देता है भाई, दस बजकर तीस मिनट पे, यही तो बात होती है ना। तो कहने का मतलब क्या है, जब वो यहां से यहां थर्टी मिनट चला, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है, थर्टी मिनट चला, और दूसरा साउंड उसको कितने समय पे सुनाई दिया भाई, दस बजकर तीस मिनट में, मतलब कितना, पांच मिनट, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है, पांच मिनट के अंतराल पे सुनाई दिया कि नहीं सुनाई दिया, इतनी बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही। क्या बोला गया है, मेरे पास दो बुलेट हैं, एक आ, कितनी मिनट के अंतराल पे दागी जाती हैं, 25 मिनट के अंतराल पे दागी जाती हैं। तो अगर मैं यहां पे बोलूं ये 10 है तो दूसरी हमारे पास कितनी होगी, दस बजकर पच्चीस मिनट पे। अब मेरी बात को आप ध्यानपूर्वक सुनिएगा, what I am going to say, ठीक है ना। आदमी यहां से था भाई, दूसरे, अब देखो सिंपल चीज रनिंग ट्रेन है तो ट्रेन तो जा रही होगी जा रही होगी जा रही होगी, यहां तक बात समझ में आई, तो ट्रेन पहुंच गई, ठीक है ना। अब ट्रेन जब यहां पे पहुंची तो दूसरे आदमी को कितनी देर में सुनाई दे रहा है, दस बजकर तीस मिनट पे सुनाई दे रहा है। जब उसे दस बजकर तीस मिनट पे सुनाई दे रहा है तो सिंपल चीज है, यहां से यहां तक उसने थर्टी मिनट ट्रेवल किया। लेकिन जब दूसरी बुलेट की बात हुई तो दूसरी बुलेट उसको कितनी देर में सुनाई दी, दस तीस पे ही सुनाई दी होगी, मतलब पांच मिनट में। बात समझ में आ रही। तो distance यहां पर मेरे पास क्या है, कांस्टेंट, और distance अगर कांस्टेंट है तो सिंपल ही चीज है, ट्रेन को जाने में लग रहे हैं तीस मिनट और इस साउंड को पहुंचने में लग रहे हैं कितना, पांच मिनट। कितना लग रहा है भाई, आप गन बोल सकते हो, साउंड बोल सकते हो, साउंड को पहुंचने में लग रहे हैं पांच मिनट। तो अगर मैं बात करूं तो ये मेरे पास क्या आ गया भाई, ये टाइमिंग रेशियो है, पांच कम पांच, पांच छह तीस, ये मेरे पास time दे रखा है और मेरे पास कांस्टेंट क्या है, distance कांस्टेंट है भाई, उतनी ही distance ट्रेवल की है, distance कांस्टेंट, तो मेरे पास Speed रेशियो कितना हो जाएगा, वन रेशियो सिक्स, कितना हो जाएगा, one ratio six. Then find the speed of sound. देखो यहाँ पे Speed ऑफ ट्रेन दे रखी है कितनी, वन, तो वन की वैल्यू मेरे पास कितनी है, पचास, वन की वैल्यू है मेरे पास पचास किलोमीटर पर आवर, तो साउंड की कितनी हो जाएगी, पचास, भाई पचास से मल्टीप्लाई कर दो इसको, भाई पचास से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो गया, छह पच्चे तीन सौ, कितना आ गया, तीन सौ किलोमीटर पर आवर। तो मेरे पास साउंड की जो Speed है वो कितनी हो गई, तीन सौ किलोमीटर पर आवर।
इतनी बात समझ में आई? आई होप आपको इतनी बात समझ में आई होगी। इसकी सेवा हम यहीं पे समाप्त करेंगे। I hope you enjoy the session. आज हमने बहुत ही बेहतरीन सा टॉपिक पढ़ा है। तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।